हाय बच्चा लोग, तो कैसे हो? आज आप सभी लोगों का अगेन मोस्ट वेलकम है हमारे इस लेक्चर में, ठीक है। सो, आज का जो topic है ये हमारा ये तीसरा शॉर्ट होगा, ठीक है। Human Health and Disease में हमने दो topic लगभग पूरे पूरे ख़त्म कर लिए थे, जिसमें पहले topic में हमने डिजीजेस की बात करी थी, फिर इम्यूनोलॉजी की बात करी थी, और आज का जो topic है हमारा, आज इसमें हम लोग बात करने वाले हैं किसके किसके बारे में। आज हम लोग मेनली बात करेंगे AIDS के बारे में, Cancer के बारे में और साथ साथ में Drugs and Alcohol Abuse. तो ये तीन topic आज हम लोग छटपट छटपट ख़त्म करने वाले हैं। लेकिन प्लीज़, ठीक है, जिसने भी अभी तक हम लोगों को इंस्टाग्राम पे, टेलीग्राम पे, फेसबुक पे फॉलो नहीं करा है, जल्दी से यार फॉलो कर लो, ताकि शॉर्ट video की नोटिफिकेशंस भी आपको वहाँ पर मिल जाया करे। और जिसने भी अभी तक हमको इस चैनल पे सब्सक्राइब नहीं करा है, जल्दी से वो सब्सक्राइब का बटन दबा लो, ताकि टाइम टू टाइम आपको यहाँ के भी नोटिफिकेशंस मिलते रहे। ये इस चैप्टर का आखिरी लेक्चर है और इसके बाद होंगे सवाल जवाब, ठीक है, तो उसके लिए अलग लेक्चर मिलेगा आपको, ठीक है। तो बिना देरी करे लेक्चर को जल्दी से शुरू करते हैं, बिकॉज ये शॉर्ट फॉर्म में जल्दी ले, क्योंकि NCERT को रिकॉर्ड कर रहे हैं तो NCERT रिकॉर्ड करने में बहुत ज़्यादा वक्त नहीं लगता, ठीक है। सिंपल पॉइंटेड में, सिंपल पीपीटीज में ये खत्म होता चला जाता। अब लिखने वाला तो कोई झंझट रहा नहीं है कि बोर्ड पे लिखेंगे एक एक बात, फिर एक एक बात समझाई जाएगी, तो ऐसा अब कुछ नहीं है यहाँ पर। अब जल्दी जल्दी काम हमारा हो जाए, तो बी स्मार्ट, ठीक है, लाइक मी। <laughs> चलो यार मजाक कर रहे थे फिलहाल। चलो देखो, तो तीन topic हमारे थे, इसमें से हमारे दो जो topic हैं ये मोस्ट इंपॉर्टेंट है, AIDS और साथ साथ में Cancer, ठीक है। इनकी Diagnose के बारे में हम लोगों को बात करनी पड़ेगी, ठीक है, और इनके प्रिवेंशंस की बात हम लोगों को करनी पड़ेगी, और इनका कॉजेटिव एजेंट क्या होता है, कैसे कॉज होते हैं, क्या Symptoms होते हैं, तो ये सारी बातें, छोटी छोटी मोटी मोटी बातें हम लोग यहीं पर करेंगे, ठीक है। और इसके साथ जैसे ही ये ख़त्म होगा तो एंड में जो Drugs and Alcohol Abuses है तो उसको अब एकदम डिटेल ओवरव्यू लेके चलेंगे वहाँ पर, ताकि कोई भी सवाल हम लोगों का फंसा ना रह जाए, ठीक है। तो चलो देखो शुरू करते हैं क्या AIDS, ठीक है। तो पहली बात बता दें आपको, ठीक है, आप लोग कभी कभी कंफ्यूज हो जाते हो, ठीक है, कहते हो उनको एचआईवी हो गया या उनको AIDS हो गया। दो बातें हैं, ठीक है, कि इसको एचआईवी बोलें या उसको AIDS बोलें, तो ज़रा उस चीज़ पे ध्यान दीजिएगा, ठीक है। तो एचआईवी और AIDS अगर हम ये दो बातें बोलेंगे तो ये दो बातें बहुत ज़्यादा अलग हैं। कैसे? क्योंकि AIDS जो होता है ये एक डिजीज़ है और एचआईवी जो होता है वो एक वायरस है। क्या है एचआईवी? क्या है एचआईवी? एक वायरस है, ठीक है। अब इस वायरस देखो नीचे यहाँ वायरस का डायग्राम भी बना रखा है, ठीक है, थोड़ा ध्यान से देखिएगा, ठीक है। देखो इस वायरस का अगर हम लोग फुल फॉर्म एक्सपेंड करके देखें तो इस वायरस का जो फुल फॉर्म जो एक्सपेंड होगा उसका मतलब निकलेगा ह्यूमन इम्यूनो डिफिशियंसी वायरस, HIV। लेकिन अगर AIDS की बात कर लें तो AIDS में जो A stand for acquired, I stand for immunity, acquired immunity, डी से डिफिशियंसी और एस से क्या होगा, सिंड्रोम। तो AIDS का ये फुल फॉर्म है, ठीक है। तो ये दो चीज़ें अलग हैं। एचआईवी एक वायरस है जो कि कॉज करता है क्या, AIDS. अभी AIDS की बात क्या है, तो AIDS अभी आपने क्यों बोल दिया, तो अभी उसको भी हम लोग डिटेल में डिस्कस करने वाले हैं यहाँ पर, क्योंकि सारी बातें एक एक खुल के होने वाली है यहाँ पे नॉर्मली, ठीक है। लेक्चर को ध्यान से देखना, पूरा देखना है, ताकि एक एक बात आपको समझ में आए, कोई भी बात ऐसी ना हो जो आपकी खोपड़ी में ना रह पाए, ठीक है। तो उसके लिए आप कमेंट सेक्शन में मेंशन कर सकते हो कि साहब ये बात मुझे समझ में नहीं आई है, क्या आप मुझे फिर से समझाने का कष्ट करेंगे, तो बिल्कुल कष्ट किया जाएगा आपको समझाने का, ठीक है। तो डोंट वरी अबाउट इट. चलो शुरू करते हैं। तो अगर बात कर लें AIDS की, तो एक तरह का ये डिफिशियंसी डिजीज होती है। क्या होती है, डिफिशियंसी। लेकिन डिफिशियंसी काहे की हो जाती है, हमारे इम्यून सिस्टम की। आपको बता दें इम्यूनिटी इससे पहले आप पढ़ चुके हो, ठीक है। अगर इम्यूनिटी ये खेल ना खेले हमारी बॉडी के साथ, तो भैया हम तो अपने आप को इमेजिन ही नहीं कर सकते, बिकॉज किसी भी पैथोजन, किसी भी एंटीजन, किसी भी माइक्रोब से, किसी भी वायरस, किसी भी पैथोजन से बचाने के लिए हमारे पास जो आर्मी है वो आर्मी एक सिस्टम बनाती है, उस सिस्टम को कहते हैं क्या, इम्यून सिस्टम। अब इम्यून सिस्टम ये डिफरेंट डिफरेंट तरह की आर्मी से मिलके बनता है। कभी यहीं पर ये सेल्स की वजह से बन रहा होगा, कभी ये किसी केमिकल्स की वजह से बन रहा होगा, कभी ये किसी ग्लैंड्स की वजह से बन रहा होगा। तो डिफरेंट डिफरेंट लोग वहाँ पर मौजूद हैं हमारे इस इम्यून सिस्टम को बनाने के लिए। तो ज़रा सोचो कि अगर ऐसी डिजीज़ कोई हो जाए जिसकी वजह से हमारी इम्यूनिटी ही डाउन होती चली जाए तो कितना खतरनाक होगा। तो अगर इम्यूनिटी ख़त्म हुई, इम्यूनिटी डाउन हुई, इम्यूनिटी कम हुई, तो डिफरेंट डिफरेंट पैथोजेंस हमारे ऊपर अटैक करना शुरू कर देंगे और हम अपने आप को वहाँ से बचा भी नहीं पाएंगे। तो इसीलिए डिफिशियंसी डिजीज़ है ये, लेकिन काहे की डिफिशियंसी हो जाएगी, इम्यूनिटी की डिफिशियंसी हो जाएगी। बस आपको इतना सा याद रखना है। It is a deficiency disease of immune system. तो इम्यून सिस्टम में क्या हो जाए, डिफिशियंसी हो जाए, ये ऐसी डिजीज है। लेकिन इसके पहले एक टर्म जुड़ा हुआ है एक्वायर्ड। क्या है, ए से, ए से क्या होता है, एक्वायर्ड, ठीक है। ए से क्या होता है, एक्वायर्ड। तो एक्वायर्ड का मतलब क्या होता है, ये ऐसा नहीं है कि मतलब आपको मतलब मिली थी विरासत में आपके पापा से या आपके दादा से, ऐसा कुछ नहीं होता। आप एक्वायर करते हो, किसी ना किसी से ग्रहण करते हो, ठीक है। इसीलिए इसका नाम क्या रखा, एक्वायर्ड। फिर इम्यून डिफिशियंसी क्या रखा, इम्यून एक्वायर करी है और एक्वायर करने के बाद होता क्या है, डिफिशियंसी हो जाती है किसकी, इम्यून सिस्टम की। और आखिरी में बोल रहे हैं क्या, सिंड्रोम। सिंड्रोम का मतलब क्या होता है, ग्रुप ऑफ सिम्टम की ढेर सारे Symptoms दिख रहे, फलाना डिजीज है उसका सिम्टम दिख रहा, फलाना डिजीज है उसका सिम्टम दिख रहा, वीक पड़े जा रहे, कमजोर पड़े जा रहे, अपने आप को बचा नहीं पा रहे हैं। तो ढेर सारे Symptoms जब शरीर में दिखते हैं तो उसी को कहते हैं क्या, सिंड्रोम। तो आज समझ में आ गया होगा एक्वायर्ड इम्यूनो डिफिशियंसी सिंड्रोम क्यों कहा जाता है। इम्यूनो डिफिशियंसी सिंड्रोम है माना, लेकिन कैसा, एक्वायर किया हमने, ग्रहण किया है, ठीक है। हमें किसी ने तोहफे में नहीं दिया है, हमने खुद ही उसको लेने की कोशिश करी है, ठीक है। हमारी गलतियों की वजह से हमको हुआ है, ठीक है। लेकिन कभी कभी गलती भी नहीं होती, ऐसा भी मतलब लापरवाही की वजह से भी कभी कभी हो जाता है। तो इन सब चीज़ों के लिए मतलब जो मेडिकल ऑफिसर्स होते हैं, जो मतलब जितने भी मतलब डॉक्टर्स वगैरह, नर्स वगैरह, तो इन सबको इसकी खासा ट्रेनिंग दी जाती है कि गलती नहीं करनी है हमको यहाँ पर कि लगवाने आए थे कोविड नाइन्टीन का आ, मतलब वैक्सीन लगा दी उनको क्या रेबीज़ की, है ना। अभी ऐसे ही केस आपको कहीं पढ़ने को मिला था न्यूज़ में, ठीक है। तो सिंड्रोम का मतलब होता है क्या, ग्रुप ऑफ सिम्टम। तो आई होप आपको ये भी बात क्लियर हो गई होगी, ठीक है। लेकिन ये इम्यून डिफिशियंसी हो किसकी वजह से रही है, तो उसकी होने की इकलौती वजह है क्या, ये वायरस। कौन सा वायरस? ये नीचे भैया उसका बड़ा सा डायग्राम बना है, ये बेल या खरबूजा, ये तरबूज नहीं जो देख रहे हो कि अंदर बीजे लगे हुए हैं, ये भैया क्या है, ये एक वायरस है, अपने कैप्सिड में अंदर देखो पैक्ड है वो, ठीक है। अरे caused by the human immuno deficiency virus. देखो human immuno deficiency virus, H यहाँ से ले लो, इम्यूनो डिफिशियंसी आई यहाँ से ले लो, और वी यहाँ से ले लो, तो क्या बन जाएगा, एच आई वी, ठीक है। तो आई होप आपको ये भी बात क्लियर हो गई होगी, ठीक है। अब देखो एच आई वी जो है, मतलब जो ये ह्यूमन इम्यूनो डिफिशियंसी वायरस है, ये क्लास से बिलोंग करता है, ठीक है। रेट्रोवायरस एक फैमिली है, वहां से बिलोंग करता है, ठीक है। तो रेट्रोवायरस फैमिली के जो वायरस होते हैं वो उनका जो जीनोम होता है, उनका जो जेनेटिक मटेरियल होता है, वो कैसा होता है, वो आरएनए होता है। क्या होता है, आरएनए होता है। जैसे कि अगर आप बात कर रहे होगे, ठीक है, कोरोना की बात कर रहे होगे, ठीक है, कोविड नाइन्टीन की बात कर रहे होगे, ठीक है, तो कोविड नाइन्टीन डिजीज़ में कौन कॉज कर रहा है, कोरोना कॉज कर रहा है, नहीं कर रहा है, तो कोरोना भी जो है वो इसी रेट्रोवायरस फैमिली से ही बिलोंग करता है, इसलिए कोरोना का जीनोम भी क्या है, कोरोना का जीनोम भी आरएनए है। और एचआईवी वायरस भी किस फैमिली से बिलोंग करेगा, रेट्रोवायरस फैमिली से बिलोंग करेगा, इसीलिए इसका जीनोम भी क्या है, आरएनए है, ठीक है। अब जरा एक बात अभी आपको बहुत टेक्निकल बताने वाले हैं आगे कि ये जो अगर आरएनए है तो ये बॉडी में इंटर कैसे करता है, बहुत ही इंटरेस्टिंग है, प्लीज़, ठीक है, लेक्चर को स्किप मत करना, वहीं पर पहुंच रहे हैं धीरे धीरे, लेकिन छोटी सी बातें जो एचआईवी की हैं वो हम लोग यहाँ पे डिस्कस करेंगे, देन छठ से वहीं पर पहुंचने वाले हैं, ठीक है। बहुत ही इंटरेस्टिंग क्वेश्चन है, अभी आपको समझ में आएगा कि कैसे ये चैलेंज करता है कि मैं किसी के शरीर के सेल के अंदर नहीं जाऊंगा लेकिन तब भी अंदर पहुंच जाऊंगा, चैलेंज करता है ये रेट्रोवायरस लोग, कैसे करेंगे जरा देखिएगा कैसे, ठीक है। और बात कर लें AIDS की, जो सबसे पहले ये रिपोर्ट हुआ था, ठीक है, अमेरिका में सबसे पहले देखने को मिला था 1981 में, तो ये डेटाबेस अकाउंट है, आप याद कर लीजिएगा। और लगभग लास्ट 25 ईयर्स में अगर देखा जाए लगभग 25 मिलियन पीपल्स जो हैं वो इसी इन्फेक्शन की वजह से मारे गए हैं, ठीक है। तो ये भी एक डेटाबेस अकाउंट है जो कि NCERT ने एकदम एंड पे पेज पे नीचे लिख रखी है, आप देख जाके देख सकते हैं, ठीक है। अब देखो ट्रांसमिशन की बात कर लें, ट्रांसमिशन, ठीक है, अभी इन्फेक्शन अभी आगे पहुंच रहे हैं, ठीक है, तो don't worry about that. First of all we will discuss about the transmission of this virus, okay. So AIDS देखो कैसे कैसे मतलब ये ट्रांसमिट होता है, ठीक है। तो पहला बात तो यहाँ पर देखो बना है, ये दो लोग खड़े हैं, ठीक है, आप यहाँ पर इनको अच्छे से देख पा रहे होगे, ये दो लोग, ठीक है, ये दो लोग, एक ये खड़ा है मेल, ये खड़ी है फीमेल, ये है मेल और ये कौन है, फीमेल, ठीक है।
कोई इन्फेक्टेड पर्सन है अगर उसके साथ सेक्सुअल कांटेक्ट बनाया जाएगा, इन्फेक्टेड पर्सन ये नहीं है कि उसको डेंगू हुआ है, इन्फेक्टेड पर्सन का मतलब ये भी नहीं है कि उसको निमोनिया हुआ है, इन्फेक्टेड पर्सन का मतलब ये भी नहीं है कि उसको कॉमन कोल्ड हुआ है। इन्फेक्टेड पर्सन का ये मतलब है कि उस बंदे के संभावना है एचआईवी होने की। अगर उस बंदे में एचआईवी मौजूद है, वो बंदा अगर एचआईवी से इन्फेक्टेड है, अगर उसी के साथ सेक्सुअल कांटेक्ट बनाया जाए तो बॉडी फ्लूइड एक्सचेंज होने की संभावना 101% होगी और उस दौरान ही ये ट्रांसमिट भी हो सकता है। तो पहला कॉज ये है कि sexual contact with infected person, तो इन्फेक्टेड पर्सन के साथ सेक्सुअल कांटेक्ट जब बना तो उस दौरान आपको ये देखने को मिल रहा है, ठीक है, sexual contact with infected person, ठीक है। आई होप आपको यहाँ तक तो आ, समझ में आ गया होगा, ठीक है। अगला देखो, transfusion of the contaminated blood and a blood product, ठीक है। तो ये जब ट्रांसफ्यूजन होता है, ठीक है, जब ब्लड ट्रांसफ्यूजन होता है, मतलब कहते हैं कि भैया इनके पास ब्लड की कमी हो गई, थोड़ा सा भैया ब्लड चढ़ा दो, तो भैया जाते हो डोनेट डोनेट करवाते हो कुछ चीज़, या खरीदते हो जाकर ब्लड, है ना, करते नहीं करते हो ऐसा। जब ऐसा करते हो तो उस दौरान क्या होता है कि ब्लड को जब चढ़ाया जाता है तो इन सब में चीज़ें ध्यान रखी जाती हैं कि जो ब्लड आप लेकर आए हो, क्योंकि ब्लड बैंक में जो ब्लड रखा जाता है वो टेस्ट करके ही रखा जाता है, ठीक है। ऐसा नहीं कि उठाया दुनिया भर में किसी का भी ले लिया ब्लड उठा के बस पैक करे रहो और ब्लड का समंदर बना रहे, तो ऐसा कुछ नहीं होता, ठीक है। जब कभी भी किसी का ब्लड लिया जाता है तो उसमें लिखा होता है कि कौन कौन ब्लड दे सकता है, किस उम्र का बंदा ब्लड दे सकता है, एक बंदा एक साल में कितना ब्लड दे सकता है, तो ये सारी की सारी बातें वहाँ पर लिखी होती हैं, तो उन सब चीज़ों का भी ध्यान रखा जाता है, ठीक है। तो इसीलिए गंदा ब्लड या किसी इन्फेक्टेड पर्सन का ब्लड कभी लिया नहीं जाता और ना ही कभी लेना चाहिए, ठीक है। तो जब कभी भी किसी गंदा ब्लड या ब्लड प्रोडक्ट, अब ब्लड प्रोडक्ट में आप कहोगे क्या, जैसे कि प्लाज्मा किसी ने ले लिया, है ना, या इसके अलावा मान लो किसी ने ब्लड प्लेटलेट्स चढ़वा ली, है ना, तो ये भी तो ब्लड प्रोडक्ट होते हैं, तो ये सब चीज़ें भी नहीं लेनी चाहिए। और ब्लड प्रोडक्ट इसके अलावा और भी चीज़ें हो सकती हैं, जैसे कि भैया मान लो कि किसी ने मतलब फ्लूइड बॉडी में चढ़वाया, होता नहीं कि मतलब ग्लूकोज लगा है, गंदी संदी नीडल नीडल लगा दी, ठीक है, उससे भी क्या हो सकता है, ट्रांस मतलब हो सकता है, तो भी उसकी बात आगे हम लोग करेंगे। तो यहाँ पर आप देख रहे हो कि transfusion of the contaminated blood and blood product, तो ये भी एक कारण बन जाता है इस एचआईवी के ट्रांसमिशन का। तो दो रीज़न आपने पढ़ ली, तो पहला रीज़न हो गया और दूसरा रीज़न हो गया, ठीक है। तीसरा देखो, sharing of the infected needles, ठीक है, गंदी संदी नीडल्स की शेयरिंग। जब कभी दो सहेला सहेली या दो सहेलियां या दो सहेले, मतलब मेल फ्रेंड फीमेल फ्रेंड या फीमेल ही फ्रेंड दोनों, ठीक है, जब कभी भी देखा होगा कुछ लोग चरसी होते हैं, नशे की आदत होती है, ऐसे इंजेक्शन लगा के मैं डोपिंग कर रहे होते हैं ना, मतलब ले के मैं एकदम लगाए पड़े हैं, नशा एकदम कर रहे हैं, दिमाग एकदम सन्नाया पड़ा है, एड्रेनलिन सेक्रेट हो रहा है बहुत ज़्यादा, कह रहे हैं मज़ा आ रहा है अब तो, ठीक है। तो यही होता है उनके इसमें, क्या लेकर चले आए, मान लो हेरोइन वेरोइन लेके चले आए, तो हेरोइन ना लेकर आए, मॉर्फिन लिया है भैया, मॉर्फिन का तो इंजेक्शन मिलता है, सेडेटिव होती है, अब ये आगे आ रही है, पढ़ाएंगे भाई, इंतज़ार करना, मॉर्फिन आगे मिलने वाली है, अभी कैसे यूज़ होती है, कहाँ से निकलती है, क्या मज़ा आता है, ठीक है, सब बताएंगे अभी वहीं पर, ठीक है। मॉर्फिन लेकर आया, अब ये मॉर्फिन जब लेकर आए तो क्या करेगा, ये इसको सिरिंज में लिया, इन्होंने सिरिंज में लेके चढ़ाया, एक बंदा बैठा जो सामने से सिरिंज हाँ कर मज़ा आ रहा है। दूसरा बंदा बोला, कह रहा भाई मेरे पास भी मॉर्फिन लेकिन मेरे पास सीरिंज नहीं है, तो ऐसा करो तुम अपनी सीरिंज दे दो। तो इन्होंने क्या करा, अरे यार तुम तो मेरे दोस्त हो, लो सिरिंज लो इस्तेमाल कर लो। तो अरे हम ही तो हैं यार, तुम जब तुम झूठा मेरा पानी पी सकते हो तो मेरी झूठी सिरिंज नहीं यूज़ कर सकते हो। उन्होंने ली सिरिंज और लेके धार के इन्होंने चढ़ा। जब उन्होंने रख के चढ़ाया तो ज़रा ये सोचो कि वो जो सिरिंज थी, सिरिंज तो अंदर से कैसी होती है, हॉलो होती है। अब जब सिरिंज वो अंदर गई होगी तो कुछ ना कुछ तो ब्लड प्रोडक्ट या ब्लड जो होगा उसमें लगा रह गया होगा, है ना। तो जब उन्होंने निकाल के ल, उसने लगाया तो क्या ट्रांसमिट होने के चांसेस नहीं है? बिल्कुल है। तो ज़रा देखो कि इन्फेक्टेड पर्सन से शेयरिंग जो करी है नीडल्स की, इसकी वजह से भी ये घातक हो सकता है, इसकी वजह से भी इन्फेक्शन हो सकता है, ठीक है। और चौथा रीज़न ज़रा देख लो कि अगर कोई आ, मम्मा एच आई वी पॉजिटिव है, ये देखो ये मदर है, ठीक है, ये मदर अगर एच आई वी पॉजिटिव है, ठीक है, ये मदर अगर एच आई वी पॉजिटिव है और ये जो इसका फीटस है, ठीक है, ये जो इसका फीटस है, तो ये फीटस को भी ट्रांसमिट कर सकती है ये माँ। क्यों? क्योंकि प्लेसेंटा से छन छन के चीज़ें जाती रहती हैं, चीज़ें क्या एंटीबॉडीज़ भी जाती रहती हैं और साथ साथ में ऑक्सीजन ऑक्सीजन है, न्यूट्रिएंट्स है, सब जाता, ब्लड नहीं जाता, ब्लड नहीं जाता, ठीक है। लेकिन ये है कि एंटीबॉडीज़ आती जाती रहती हैं, ठीक है, तो उसी के साथ साथ ये भी ट्रांसमिट हो सकता है, ठीक है। तो from infected mother to her child through placenta, ठीक है, तो ये भी रीज़न हो सकता है। तो उम्मीद है आपको यहाँ तक तो खैर थोड़ी थोड़ी बातें क्लियर हो रही होंगी, माइंडसेट बन रहा होगा कि हाँ भैया कैसे ये फैलता है, ठीक है। बहुत सिंपल सा फंडा था, ठीक है। इसके अलावा अब ये कह रहे हैं कि ऐसे लोग जिनमें रिस्क ज़्यादा रहता है, तो वही सारी बातें हैं जो अभी हम पीछे पढ़ के चले हैं कि मतलब ऐसे लोग जिनकी मल्टीपल सेक्सुअल पार्टनर होती है, शादी एक नहीं करी, दो दो तीन तीन कर ली, या शादी नहीं करी बिना शादी करे लिव इन रिलेशनशिप है, अब तो दुनिया भर का ट्रेंड चल गया है ना लिव इन रिलेशनशिप, कुछ भी करो रिलेशनशिप में रहो, तो मल्टीपल सेक्सुअल पार्टनर्स होंगी तब भी क्या हो सकता है, ये चांसेस हो सकता है। तो पहला रीज़न ये है उन लोगों में रिस्क ज़्यादा होता है। किन लोगों में? तो यही पहले वो लोग थे जिनमें सेक्सुअल मतलब मल्टीपल सेक्सुअल पार्टनर्स होती हैं, ठीक है, आज यहाँ कल वहाँ, ठीक है। खैर इसमें कोई गलत बात तो हम कह नहीं रहे, जो है ज़माने में वही तो बात कह रहे हैं ना। चलो देखो, ऐसे लोग जिनमें बार बार ब्लड ट्रांसफ्यूज़न होता रहता है, रिपीटेड ब्लड ट्रांसफ्यूज़न करते रहते हैं, तो उनमें भी चांसेस होते हैं। वही सारी बातें जो भी पीछे करके हैं, ठीक है। ऐसे लोग जो ड्रग एडिक्टेड होते हैं और एकदम इंजेक्शन घुसा के एकदम ऐसे करके मतलब लेते हैं। देखो वहाँ पे डायग्राम देखो नीचे बना हुआ है, देख रहे हो, ये देखो <laughs> नीचे ये छोटू खड़ा है, टोपी लगाया हुआ, एलियन जैसा लग रहा है ना, एकदम गंदे संदे कपड़े पहने, पसीना बह रहा है और पसीना चढ़ा के इंजेक्शन लगा रहा है। देखो साहब कैसे ले रहा है, तो ड्रग एडिक्टेड है तो इंट्रावेनस ले रहा है, वेन वेन के अंदर ही तो डालेंगे और कहाँ डालेंगे, ठीक है। अगला देखो, ऐसा बच्चा जो कि इन्फेक्टेड मदर से बॉर्न हुआ है तो उसके भी हाई रिस्क होता है कि उसमें भी एचआईवी का इन्फेक्शन हो जाए। तो ये वही लोग थे जो बात अभी पीछे करी, उसी बात को तोड़ मोड़ के कह दिया कि भैया ऐसे लोगों में रिस्क रहता है एचआईवी का, तो आप तो ये बात समझ गए होंगे, ठीक है। अगली बात सुनिएगा, बहुत से लोग इसको छुआछूत की बीमारी कहते हैं, बट ये कोई कांटेक्ट या डिजीज़ नहीं है, ठीक है। ये non contact disease, contact disease contact में आने से, मतलब कॉन्टैक्ट डिजीज़ आप कह सकते हो, लेकिन कॉन्टैक्ट वो बहुत हाई लेवल का कॉन्टैक्ट, ठीक है। लेकिन नॉर्मली हाथ पांव छूने से या नहा लेने से किसी के साथ, या उसने खांस दिया, छींक दिया, या उसका पसीना आपके लग गया, या इंसेक्ट ने काटा, उसके मच्छर ने काटा, आपके मच्छर ने काटा, ठीक है, मतलब किसी इन्फेक्टेड पर्सन के मच्छर ने काटा और वही मच्छर आपके काट ले आकर, ठीक है, या खाना वाना शेयर कर लेने से, या गले लगा लेने से, या किस कर लेने से ये ट्रांसमिट नहीं होता, ठीक है। तो ये बात याद रखिएगा। तो ट्रांसमिशन के लिए लिख रखा है, करें H I V does not spread by mere touch और फिजिकल कॉन्टैक्ट, ठीक है। तो ये फिजिकल कॉन्टैक्ट या छोटे मोटे टच के साथ ये ट्रांसमिट नहीं होता। ये जब ही ट्रांसमिट होता है जब बॉडी फ्लूइड क्या हो जाए, बॉडी फ्लूइड जब क्या हो, एक्सचेंज हो। बॉडी फ्लूइड में क्या हो सकता है, ठीक है, आप समझ रहे होगे, समझदार हो कि ब्लड है, ब्लड प्रोडक्ट हो, सीमेन हो, तो ये सब चीज़ें हैं, ठीक है। तो ये सब चीज़ें जब ट्रांसमिट होती हैं तभी चांसेस होते हैं। तो ये बात इंपॉर्टेंट है, थोड़ी सी अपनी खोपड़ी में इसको बसा लीजिएगा, अपनी हार्ड ड्राइव में सेव कर लीजिएगा कि भैया ये सब जो ऊपर लिखा है कि किसिंग है, हगिंग है, शेयरिंग फूड है, इंसेक्ट के काट लेने से, टॉयलेट सीट यूज़ कर लेने से, नहा लेने से साथ में, या छींकने या खांसने से या पसीने से, इन सब चीज़ों से कभी भी एच आई वी नहीं फैलता, ठीक है। इस बात को गांठ बांध लो भैया, जब कभी भी सेक्सुअल कांटेक्ट होगा, ब्लड कंटेमिनेशन होगा, इन्फेक्टेड पर्सन से नीडल की शेयरिंग होगी, या इन्फेक्टेड मदर प्रेग्नेंट होगी, तब चांसेस हैं एक दूसरे में जाने के, अदरवाइज ट्रांसमिट ये नहीं होगा, ठीक है। तो उम्मीद है यहाँ तक तो बात आपको यहाँ पर समझ में आई होगी, ठीक है। अब देखो होता क्या है, एक बात है, जरा ध्यान सुनना, ठीक है। ये जो एच आई वी वायरस है, इसका जो इंक्यूबेशन पीरियड होता है, मतलब इंक्यूबेशन पीरियड समझे कि मतलब कब बॉडी में एंटर करा और कब आके सिम्टम देगा, इसको बोलते हैं इंक्यूबेशन पीरियड, ठीक है। समझ में आई बात नहीं। मतलब अगर हम सपोज सिंपल सी बात है कि जैसे कि आजकल ट्रेंड में कौन सा वायरस चल रहा है, कोरोना चल रहा है, तो कोरोना का इंक्यूबेशन पीरियड दस से बारह दिन का होता है, ठीक है। मतलब दस से बारह दिन के अंदर अंदर ये जाएगा शरीर में, शरीर में जाने के बाद अपनी मल्टीपल कॉपीज़ बनाएगा, मल्टीपल कॉपीज़ बनाने के बाद जब ये सिम्टम शो करेगा, तो जब इंटर हुआ, जब से लेकर सिम्टम शो करने के बीच का जो स्पेस है या बीच का जो टाइम है, वही कहलाता है क्या, इंक्यूबेशन पीरियड। तो इनका इंक्यूबेशन पीरियड वेरी करता है, ठीक है। कभी-कभी कुछ महीनों में ही सिम्टम इसके शो हो जाते हैं, कभी-कभी पाँच से दस साल के बाद भी नहीं होते, ठीक है, पाँच से दस साल भी लग सकते हैं इसके सिम्टम शो होने में। तो कह रहे हैं there is a time lag from a few month to five to ten years. ज़रा बात को ध्यान से सुनिएगा, वो एक मतलब कुछ महीने से पाँच से दस साल की बात कह दे रहा है, ठीक है, between infection and appearance of symptom, ठीक है। सिम्टम अपेयर होंगे और कब इन्फेक्शन हुआ, इधर लिख देते हैं कि भैया मान लो कि ये इन्फेक्शन आज हुआ, ठीक है, तो इन्फेक्शन हुआ और यहाँ पर ये क्या हो गए, ये Symptoms आए। तो इसके बीच का जो गैप है ये क्या हो सकता है, ये कुछ महीने का भी हो सकता है और साथ साथ में पाँच से दस साल का भी हो सकता है, ठीक है। तो इसमें ज़्यादा कोई सोचने साचने वाली बात तो है नहीं कि भैया ऐसा क्यों हो गया। तो इंक्यूबेशन पीरियड मैंने पहले कहा था कि ये वेरी कर सकता है, तो उसकी बात हमने पहले आपको बता दी। तो ये बात भी इंपॉर्टेंट है, इस बात को भी थोड़ा ध्यान से रखेंगे कि एक बात बहुत इंपॉर्टेंट है, ठीक है। यहाँ पर देख रहे हो कि कैसे वायरस को दिखाया गया है भैया, ब्लड सेल्स के साथ जाकर कांटेक्ट कर रहा है, कंटेमिनेशन कर रहा है ब्लड को, ठीक है। अब देखो साहब ये इन्फेक्शन कैसे करता है, ठीक है। तो इन्फेक्शन करने का ज़रा तरीका देखो, ठीक है, बहुत ही, बहुत ही घातक तरीका है इसका। कैसे, ज़रा ध्यान से सुनना मेरी बात, ठीक है। स्लाइड पे समझाएंगे, फिर अभी यहीं पर आते हैं, ध्यान देना। देखो मान लो ये कोई सेल है, ठीक है। तो किसी सेल में जब ये इंटर करेगा नॉर्मली, ठीक है, तो उस दौरान जब ये इन्फेक्शन कॉज करेगा, तो उस दौरान जब ये इन्फेक्शन कॉज करेगा तो अलग-अलग Symptoms आपको वहाँ पर आप देख पाओगे, ठीक है। एक मिनट, एक मिनट, एक मिनट, देखो मान लो ये कोई सेल है, मान लिया हमने ये कोई सेल है, लिख देते हैं सवाल, ठीक है, ज़रा ध्यान से समझिएगा भाई, ठीक है। ये सेल का न्यूक्लियस है, ठीक है, ये क्या है, ये न्यूक्लियस है, ठीक है। अब देखो न्यूक्लियस के अंदर क्या होगा, न्यूक्लियस के अंदर सभी को मालूम होगा कि न्यूक्लियस के अंदर भैया जेनेटिक मटेरियल होता है। क्या होता है, न्यूक्लियस के अंदर होता है जेनेटिक मटेरियल, ठीक है। तो ये अंदर जेनेटिक मटेरियल पड़ा होगा, तो ये ह्यूमन सेल मान लो, क्या मान लो, ठीक है, अपनी मान लो, किसी की मान लो, ठीक है, किसी अदर बंदे की ले लो, ठीक है। अभी मान लो ये वायरस आया, वायरस के ऊपर ये कैप्सिड होता है, प्रोटीन का कोट होता है। क्या होता है, प्रोटीन का कोट होता है। कैप्सिड मतलब क्या होता है, प्रोटीन का कोट। क्या है ये, ये प्रोटीन का कोट है, ठीक है। अब ज़रा देखो, अगर ये प्रोटीन का कोट है इस पर, तो इसके अंदर इसका जेनेटिक मटेरियल भी तो होगा, इसके अंदर इसका जेनेटिक मटेरियल भी होगा। तो ये हमने इसका जेनेटिक मटेरियल बना दिया, ठीक है। और आपको मालूम होगा कि ये जो एचआईवी है, इसका जो जेनेटिक मटेरियल होता है वो क्या होता है, वो होता है आरएनए। क्या होता है, आरएनए, ठीक है। और आप लोगों ने, अगर आप लोगों ने मॉलिक्यूलर बेसिस ऑफ इनहेरिटेंस पढ़ा होगा तो उसमें आप लोगों ने पढ़ा होगा सेंट्रल डोगमा। क्या पढ़ा होगा, सेंट्रल डोगमा। पढ़ा नहीं पढ़ा है?
सेंट्रल डोगमा में आपने क्या पढ़ा होगा? सेंट्रल डोगमा में आपने ये पढ़ा होगा कि जो जेनेटिक इन्फॉर्मेशन होती है वो एक ही डायरेक्शन में फ्लो करती है। मतलब डीएनए से बन सकता है क्या? मैसेंजर आरएनए। क्या बन सकता है? मैसेंजर आरएनए। और आरएनए से बन सकती है क्या? प्रोटीन। क्या बन सकती है? प्रोटीन। ठीक है, अब देखो डीएनए से आरएनए बनना कहलाता है क्या? क्या कहलाता है? ट्रांसक्रिप्शन। क्या कहलाता है? ट्रांसक्रिप्शन। और आरएनए से प्रोटीन बनना कहलाता है क्या? ये कहलाता है ट्रांसलेशन। क्या कहलाता है? ट्रांसलेशन। लेकिन सेंट्रल डोगमा के कुछ एक्सेप्शन भी थे। अब वो डीएनए से डीएनए बनता तो वो हम लोग रेप्लिकेशन, तो वो अलग बात हो गई, ठीक है। लेकिन कभी-कभी देखने को ये भी मिलता है कुछ वायरसेस में कि मैसेंजर आरएनए से डीएनए को भी बनाया जा सकता है। तो जब मैसेंजर आरएनए से डीएनए को बनाया जाएगा तो इस प्रोसेस को कहेंगे क्या? इस प्रोसेस को कहेंगे रिवर्स ट्रांसक्रिप्शन। क्या कहेंगे? बस यही ड्रामेटिक खेल है। ये अगर आपको पता होगा तो सवाल छटपट कर ले जाओगे। तो रिवर्स ट्रांसक्रिप्शन करके कुछ वायरसेस जो होते हैं वो मैसेंजर आरएनए से डीएनए बना लेते हैं। अब ज़रा देखो कि इसके पास क्या है, इसके पास आरएनए है, मतलब मैसेंजर आरएनए ज़रूरी नहीं था, कोई भी आरएनए हो सकता है, ट्रांसक्रिप्शन कर सकता है, ठीक है। तो ये आरएनए जो है, ये आरएनए जो अंदर मौजूद है, ये अंदर सेल के कैसे आएगा? तो सेल के अंदर आने के लिए इसको करनी पड़ेगी क्या? रिवर्स ट्रांसक्रिप्शन। तो जब ये प्रोसेस अपनाएगा रिवर्स ट्रांसक्रिप्शन, तो जरा बताओ ज़रा सुनो कि रिवर्स ट्रांसक्रिप्शन करने के बाद क्या बनेगा? डीएनए बनेगा। और डीएनए कैसा होता है? डीएनए तो होता है डबल स्टैंडर्ड। कैसा होता है? डीएनए होता है डबल स्टैंडर्ड। और आरएनए कैसा होता है? आरएनए होता है सिंगल स्टैंडर्ड। तो आरएनए देखो सिंगल स्टैंडर्ड था, लेकिन जब ये करेगा रिवर्स ट्रांसक्रिप्शन तो अंदर क्या आके बन जाएगा? अंदर आके बन जाएगा डबल स्टैंडर्ड डीएनए। क्या बन जाएगा? Double standard DNA. अब जो ये डीएनए बन के तैयार हुआ, ये डीएनए कैसा डीएनए है? ये वायरल डीएनए है भाई। कैसा डीएनए है? ये वायरल डीएनए, वायरस का डीएनए है ये, ठीक है, सेल का डीएनए नहीं है। अब देखो होगा क्या, होगा कुछ यूं कि ये जो डीएनए था, ये डीएनए जाकर सेल के डीएनए के साथ इनकॉर्पोरेट कर जाएगा। क्या कर जाएगा? इनकॉर्पोरेट, ठीक है, घुस जाएगा ज़बरदस्ती जाकर। और घुसने के बाद कहेगा क्या, सेल से क्या कहेगा, ऐसा है अपने काम धाम बंद करो, अब तुम वही करोगी जो मैं कहूंगा, ठीक है। ये देखो वायरस क्या ही करता है कि वायरस जाकर अपनी धौस जमाता है किसके ऊपर जाकर, सेल के जीनोम के ऊपर। सेल के जीनोम में जाकर खुद अटैच हो जाएगा और अटैच होने के बाद सेल जो कुछ भी काम करेगी, मेनली डिवीजन का काम करेगी, ठीक है, आरएनए का काम करवा रही होगी, प्रोटीन बनाने का काम करेगी, वो सब कौन जिम्मेदारी ले लेगा? वो सब ले लेगा कौन? वो सब ले लेगा ये वायरस का जी, मतलब जो डीएनए था वो बन गया। अब वायरस का डीएनए क्या करेगा, अपने मन मुताबिक अपने ही बच्चों को लगातार बनाता जाएगा। अब बच्चों को बनाने के लिए उसको क्या चाहिए होगा, बच्चों को बनाने के लिए उसे प्रोटीन चाहिए होगी और साथ साथ में अपना आरएनए चाहिए होगा, तो वो फिर से वही कर लेगा। क्योंकि जब ये डीएनए अंदर इनकॉर्पोरेट कर जाएगा तो इनकॉर्पोरेट करने के बाद ये सेल किसके अंडर में आ जाएगी, ये सेल आ जाएगी वायरस के अंडर में। वायरस के अंडर में आने के बाद ये सेल क्या करेगी, लगातार आरएनए बनाएगी। क्या बनाएगी? आरएनए, लगातार आरएनए बनाएगी। किसका?
वायरल आरएनए, और साथ साथ में बनाएगी प्रोटीन, और प्रोटीन इसी आरएनए को ऊपर पैक करती रहेगी। तो देखो उसके बच्चे अंदर बनते रहेंगे, बनते रहेंगे, बनते रहेंगे। अब जब ये लगातार बच्चे बनते रहेंगे तो सेल के अंदर जाएगी, सेल के अंदर जा जाके जा जाके जा जाके जब ये बस्ट करेंगे तो ढेर सारे निकलेंगे, ढेर सारे इनके बच्चे निकलेंगे। अब जब ये ढेर सारे बच्चे निकलेंगे तो ये भागेंगे हेल्पर टी लिम्फोसाइट को टारगेट करेंगे और हेल्पर टी लिम्फोसाइट को जाकर मारना शुरू कर देंगे, उनके अंदर जा जाके ग्रो करेंगे और हेल्पर टी लिम्फोसाइट डाउन होती जाएंगे। और हमने आपको बताया था कि लिम्फोसाइट हमारे पास दो तरह की होती है, एक बी लिम्फोसाइट होती है और एक टी लिम्फोसाइट होती है। बताया था कि एंटीबॉडी कौन बनाती है, एंटीबॉडी बी से बनाती है, मतलब बी लिम्फोसाइट बनाती है, और टी लिम्फोसाइट क्या करती है, उसकी मदद करती है। अगर टी लिम्फोसाइट ना हो तो कभी भी बी लिम्फोसाइट एंटीबॉडी बना ही नहीं सकती। और जरा देखो कि ये वायरस क्या कर रहा है, बी लिम्फोसाइट को डिस्ट्रॉय कर देगा। तो अगर B lymphocyte destroy, sorry T lymphocyte को क्या कर देगा, डिस्ट्रॉय कर देगा। तो अगर टी लिम्फोसाइट डिस्ट्रॉय हो गई तो बी लिम्फोसाइट की हेल्प कौन करेगा एंटीबॉडी बनाने में, कोई नहीं। तो क्या बी लिम्फोसाइट बिना टी लिम्फोसाइट की हेल्प के एंटीबॉडीज बना पाएगी? नहीं बना पाएगी। तो जब एंटीबॉडीज नहीं बना पाएगी तो हमारी इम्यूनिटी क्या हो जाएगी, कम हो जाएगी। मतलब अब हमारे पर कोई भी पैथोजन, अदर पैथोजन अटैक करेगा तो हम अपने आप को उससे बचा नहीं पाएंगे। बंदा एचआईवी से नहीं मरता, बंदा अदर इन्फेक्शन से मर जाता है। क्यों? क्योंकि उसके पास बी लिम्फोसाइट एंटीबॉडी बना ही नहीं पा रही है। क्यों? क्योंकि टी लिम्फोसाइट लगातार कम होती जा रही है। क्यों हो रही कम? क्योंकि ये जो डीएनए है, मतलब जो ये एचआईवी है, ये एचआईवी लगातार उसे मारता जा रहा है। तो अगर टी लिम्फोसाइट का नंबर घटेगा तो बी लिम्फोसाइट की औकात नहीं है कि बिना टी लिम्फोसाइट की हेल्प के एंटीबॉडी बना ले। और अगर शरीर में एंटीबॉडी नहीं है किसी पैथोजन के खिलाफ तो आपकी इम्यूनिटी क्या हो गई है, कम। तो इम्यून डिफिशियंसी हुई कि नहीं हुई? अब इम्यून डिफिशियंसी हुई है तो ढेर सारे इन्फेक्शन जब आपके ऊपर हो रहे होंगे तो आप अपने आप को बचा नहीं पाएंगे और ढेर सारे आप सिम्टम शो करेंगे। तो ढेर सारे सिम्टम मतलब ग्रुप ऑफ सिम्टम को क्या कहते थे, सिंड्रोम। तो इम्यून डिफिशियंसी सिंड्रोम हो गया नहीं हो गया? और आपने क्या करा, इसको एक्वायर करा है, तो नाम क्या हो गया, acquire immuno deficiency syndrome. I hope आपको ये बात तो क्लियर हो ही गई होगी। अब जरा आ जाओ इधर वाल डायग्राम जरा देख लो, जो हमने भी आपको बताया कुछ उसी तरह से हुआ है, ठीक है। अब देखो रेट्रोवायरस था, हमने कहा था वायरल आरएनए देखो अंदर मौजूद था, ठीक है। रिवर्स ट्रांसक्रिप्शन करके क्या करेगा, रिवर्स ट्रांसक्रिप्शन करके देखो डीएनए बना लेगा सीधा सीधा, देख रहे हो, ये देखो डीएनए बना लिया उसने। अब जब ये डीएनए बनाया, देखो कैसे बनाया, देखो लिखा है process by reverse transcription viral DNA is produced. ये सेल इतनी बड़ी जो बनी है गोला, ये चौकोर चौकोर देख रहे हो, ये पूरी सेल है जो इतनी बड़ी ये बनी है, ये भाई सेल है, ठीक है। देखो लिखा है नीचे एनिमल सेल, प्लांट सेल पे होगा नहीं, एनिमल सेल में होगा, ठीक है। और ये वायरस भी स्पेसिफिक है, ऐसा नहीं कि गाय भैंस में जाकर हो गया जाकर, ठीक है। तो देखो वो कहते हैं वो भी तो मल्टीपल सेक्सुअल पार्टनर रखते हैं, उनमें नहीं हो जाता। तो भैया ये वायरस जो होते हैं ये स्पेसिफिक होते हैं, ठीक है, हर किसी की इन्फेक्शन नहीं कर देंगे जाकर, ठीक है। कुछ केसेस में होता है कि वहाँ उनको भी सिम्टम शो करेंगे, हमें भी सिम्टम, लेकिन हर केस में ऐसा नहीं होता, ठीक है।
तो रिवर्स ट्रांसक्रिप्शन करके क्या करेगा, रिवर्स ट्रांसक्रिप्शन करके इसने देखो अपना डीएनए बनाया। अब ये डीएनए जो होगा, ये जो एनिमल सेल का जो डीएनए होगा उसके साथ इनकॉर्पोरेट कर जाएगा, यानी viral DNA into the host genome आ गया, देखो इंटर कर जाएगा अंदर। जब इंटर कर जाएगा तो अब सेल को कंट्रोल कौन करता है, सेल को कंट्रोल करता है न्यूक्लियस। क्यों? क्योंकि न्यूक्लियस के अंदर जेनेटिक मटेरियल होता है। तो अब जेनेटिक मटेरियल जब कंट्रोल में आ गया किसके, वायरल डीएनए के, तो वायरल डीएनए क्या करेगा, वायरल डीएनए अपने मन मुताबिक क्या करेगा, मन मुताबिक अपना काम करवाएगा। तो अब अगर मन मुताबिक अपना काम करवाएगा तो क्या करेगा, मन मुताबिक काम करवा के वो मन मुताबिक काम क्या करा सकता है, वो अपने बच्चे पैदा करवाएगा। और उसके बच्चे में क्या होना चाहिए था जो उसके माँ बाप में था, तो वायरस में क्या था, वायरस में सिर्फ और सिर्फ आरएनए था और प्रोटीन की कोटिंग थी। तो ये क्या करेगा, ये वही काम करेगा कि अपने बच्चे बनवाएगा, और अपने बच्चे बनवाने के लिए क्या करेगा, ढेर सारा अपना आरएनए बनवाएगा। तो देखो ये ढेर सारा अपना आरएनए बनवा रहा, देख रहे हो नीचे देखो ढेर सारे आरएनए बन गए और उसके ऊपर प्रोटीन की कोड है। तो देखो वायरस के बच्चे पैदा हो गए नहीं हो गए, तो नए वायरस ये पैदा होते होंगे, new virus can infect other cell. अब ये वायरस जो बने होंगे ये क्या करेंगे, ये दूसरी सेल को अफेक्ट करेंगे जाकर, ठीक है। और अफेक्ट कौन किसको करेंगे जाकर, ये अफेक्ट करेंगे हेल्पर टी लिम्फोसाइट्स को। टी लिम्फोसाइट को ही टारगेट करेंगे, क्योंकि टी लिम्फोसाइट डिस्ट्रॉय होगी तो बी क्या होगी, बी की औकात ही नहीं है फिर वहां पर कि वो एंटीबॉडीज बना ले। तो ये जो फ्रेम मैंने बताया आपको, ये आप अगर अपने ब्रेन में रखोगे तो रिवर्स ट्रांसक्रिप्शन फंडा कोई बहुत टफ फंडा तो है नहीं। सिंपल रिवर्स ट्रांसक्रिप्शन करा, वायरस का आरएनए कन्वर्ट हुआ डीएनए में, आ गया सेल के अंदर। देखो वो दीवार पे खड़ा रहा, सेल के अंदर पेनिट्रेट करके नहीं आ गया। उसने चैलेंज करता है कि हम सेल के बाहर ही खड़े रहेंगे मेम्ब्रेन पे और तुमको अंदर घुस के दिखाएंगे। और रियलिटी में देखो वो अंदर घुस के उसने दिखाया कि नहीं दिखाया, वो सेल के अंदर पेनिट्रेट करके नहीं आया, वो रिवर्स ट्रांसक्रिप्शन करके चला आया। तो उसने बाहर से रखा आरएनए अपना सेल मेम्ब्रेन के ऊपर, नीचे की तरफ बन गया उसका डीएनए, डीएनए गया सेल के न्यूक्लियस के पास, जाके जीनोम पे कब्जा करा उसके, हथियाने के बाद कहा सेल से अब तुम खामोश हो जाओ, अब तुम वही करोगी जो काम मैं तुमसे कहूंगा। और काम वो क्या करेगा, अपने बच्चे बनवाएगा। बच्चे बनवाने के लिए दो चीज़ें चाहिए थी, एक चाहिए था आरएनए मतलब वायरल आरएनए, और साथ साथ में चाहिए थी प्रोटीन, तो वही है। तो वायरस इसीलिए बोला गया कि नॉन लिविंग है, ना ही लिविंग है, दो चीज़ें हमें, ठीक है। Virus is the connecting link between the living and non living. तो वायरस को आप ना नॉन लिविंग बोलोगे ना ही लिविंग बोलोगे, क्योंकि वायरस जब किसी सेल के कांटेक्ट में आता है तो बिहेवियर शो करता है लिविंग की तरह, ठीक है, मेटाबॉलिज्म थोड़ी बहुत शो करेगा। लेकिन जब किसी सेल से बाहर, किसी होस्ट के बाहर होगा, तब उसको आप क्रिस्टलाइज भी कर सकते हो, जो कि किसी नॉन लिविंग के साथ होता है, ठीक है। So it is the connecting link between the living and non living. समझ में आई बात नहीं आई? तो वायरस क्या कर रहा है, वायरस के पास खुद उसके पास राइबोसोम्स या उसके पास खुद एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम नहीं है जो ये काम करवा सकता है। वायरस किससे काम करवा रहा है, सेल का ही राइबोसोम यूज़ कर रहा होगा, सेल का ही एंजाइम यूज़ कर रहा होगा, सेल का ही एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम इस्तेमाल कर रहा होगा अपने आप को क्या करने के लिए, बढ़ाने के लिए, ठीक है। तो I hope आपको इतनी बात तो क्लियर हो गई होगी कि इन्फेक्शन जो हुआ है कैसे हुआ है, ठीक है, पहुंचा है शरीर में, लेकिन शरीर में कैसे पहुंचा ज़रा देख लो, ठीक है। अब देखो ये लाइफ साइकिल दे रखा है, ठीक है। देखो एचआईवी जो इंटर करा बॉडी में, ठीक है, सबसे पहले, ठीक है। अब देखो जब इंटर करा होगा शरीर में, देखो यहाँ पर दिखा रहे हैं, ठीक है, एचआईवी कैसे ये मैक्रोफेजेस पे अटैक कर रहा है, मैक्रोफेजेस को भी डिस्ट्रॉय कर देगा, ठीक है। मतलब जो मैक्रोफेजेस क्या होती है, बेसोफिल्स होती हैं, ठीक है।
ठीक है, correct to macrophages act as a HIV factory. देखो एचआईवी फैक्ट्री की तरह काम करेगा, क्योंकि मैक्रोफेजेस ये सबसे बड़ी सेल्स होती हैं, बहुत ही बड़ी बड़ी, बहुत ही दमदार दमदार सेल्स होती हैं जो कि फैगोसाइटोसिस कर सकती हैं, ठीक है, किसी भी पैथोजन को निपटा सकती हैं, लेकिन ये साला उसको भी निपटा देता है रख के, ठीक है। तो ये मैक्रोफेजेस पे अटैक करेगा और उनको क्या बना लेगा, एचआईवी की फैक्ट्री बना लेगा, ठीक है। अब आरएनए रेप्लिकेट कर जाएगा, ठीक है, रिवर्स ट्रांसक्रिप्टेज एंजाइम की मौजूदगी में, और क्या बना देगा, वायरल डीएनए बना देगा। एक सवाल ये भी पूछा गया था मॉलिक्यूलर बेसिस ऑफ इनहेरिटेंस में, तो सवाल देखो यहाँ पर भी वही उठा के मतलब फ्रेम करा सकता है कि जो रिवर्स ट्रांसक्रिप्शन होता है, रिवर्स ट्रांसक्रिप्शन में कौन सा एंजाइम इस्तेमाल करा जाता है। रिवर्स ट्रांसक्रिप्शन में जो इस्तेमाल होता है वो होता है रिवर्स ट्रांसक्रिप्टेज एंजाइम। क्या होता है, रिवर्स ट्रांसक्रिप्टेज, या उसी को कह सकते थे क्या, डीएनए इंडिपेंडेंट आरएनए पॉलीमरेज, ठीक है, ये मतलब कह सकते थे, सॉरी डीएनए पॉलीमरेज, ठीक है, डीएनए इंडिपेंडेंट डीएनए पॉलीमरेज, ठीक है, ये एंजाइम इस्तेमाल करा जाता है, ठीक है, क्योंकि रिवर्स ट्रांसक्रिप्टेज एंजाइम जो है वो एक तरह का डीएनए पॉलीमरेज एंजाइम ही है। इसकी डिस्कशन करेंगे जब मॉलिक्यूलर बेसिस ऑफ इनहेरिटेंस पढ़ाएंगे, तो लेक्चर बीच में कोई भी मिस मत करना, ठीक है। तो रेप्लिकेशन, रेप्लिकेट करा है मतलब ट्रांसक्रिप्शन कर दिया उसने, कैसा, रिवर्स ट्रांसक्रिप्शन करा है, जब ही तो उसने आरएनए से डीएनए बना लिया है। और एंजाइम कौन सा लगा होगा, एंजाइम लगा होगा रिवर्स ट्रांसक्रिप्टेज, यहाँ पे देखो मेंशन कर दिया इन्होंने, ठीक है। अब वायरस इनकॉर्पोरेट कर गया होगा होस्ट सेल में, तो होस्ट सेल के जो न्यूक्लियस होगा वहां पर इनकॉर्पोरेट कर चुका है, ठीक है। अब क्या करेगा, ढेर सारे वायरल पार्टिकल प्रोड्यूस करेगा। प्रोड्यूस करने के बाद जो हेल्पर टी लिम्फोसाइट होती है, मतलब टी सेल्स जो होती है, उनको जाकर क्या करेगा, टारगेट करेगा। टारगेट करने के बाद उन्हीं के अंदर रेप्लिकेट करेगा और अपने ढेर सारे फिर से प्रोजेनी बनाएगा, अपनी संतानें ढेर सारी बनाएगा। और संतानें जब वो अपनी ढेर सारी बना रहा होगा तो लगातार हेल्पर टी लिम्फोसाइट क्या होती जा रही होंगी, हेल्पर टी लिम्फोसाइट यहाँ पर कम होती चली जा रही होंगी, ठीक है। तो अब जब ये आएगा, इनके बच्चे पैदा होंगे, तो ये दूसरी हेल्पर टी लिम्फोसाइट को टारगेट कर लेंगे, मतलब ये किसी तरह से टी लिम्फोसाइट को छोड़ ही नहीं रहे कि भैया उनके जो परिवार वाले थे वो आए, हेल्पर टी लिम्फोसाइट को धावा बोला मैक्रोफेजेस के बाद आने के बाद, लेकिन जब ये नए बच्चे बने, ये मतलब जो नए प्रोजेनी बनकर तैयार हुए, ये फिर से जाकर हेल्पर टी लिम्फोसाइट के ऊपर धावा बोल दिया, तो लगातार हेल्पर टी लिम्फोसाइट क्या होती चली जाएगी, कम होती जाएगी। और जब टी लिम्फोसाइट लगातार कम होती चली जाएंगी तो बी सेल्स या बी लिम्फोसाइट क्या एंटीबॉडीज बना पाएंगी, नहीं, क्योंकि हेल्पर टी लिम्फोसाइट ही मदद करती है बी लिम्फोसाइट की एंटीबॉडीज बनवाने में। तो इम्यूनिटी आपकी क्या हो जाएगी, इम्यूनिटी भैया कम हो जाएगी। ओके, सो उम्मीद है आपको यहाँ तक समझ में आया होगा। लेक्चर अगर समझ में आ रहा हो तो प्लीज़ बिना लाइक शेयर करे जाना मत, ठीक है। कमेंट करके बताना भी आपको यहाँ पर कौन से टॉपिक थे जो क्लियर नहीं हुए, और आई होप उनको मैं अगले लेक्चर में वेल एक्सप्लेन करने की कोशिश करूँ, कोशिश ही कर सकते हैं, ठीक है। ज़रा देखो अब इसके इफेक्ट है, Diagnose है, ट्रीटमेंट है, ज़रा देख लो भैया क्या है, ठीक है। इफेक्ट क्या क्या होते हैं ज़रा देखो, ठीक है।
मतलब इस दौरान मतलब बंदे को फीवर भी होगा, डायरिया भी हो जाएगा, वेट लॉस भी हो जाएगा, क्योंकि ढेर सारे इन्फेक्शन हो रहे होंगे तो ये सब Symptoms नज़र आएंगे। तो ग्रुप ऑफ Symptoms हैं तो सिंड्रोम्स नज़र आ रहे नहीं आ रहे हैं, ठीक है। जब helper T lymphocyte T cells जो हो गई जब कम हो गई हैं तो क्या बी सेल्स एंटीबॉडी बना पाएंगी? बी सेल्स एंटीबॉडी नहीं बना पाएंगी, तो टी हेल्पर टी लिम्फोसाइट कम हो गई। इसकी वजह से जो माइकोबैक्टीरियम है, माइकोबैक्टीरियम क्या कॉज करता है? ट्यूबरक्लोसिस कॉज करता है, ठीक है। वायरसेस हैं, फंजाई हैं, पैरासाइट जैसे कि टोक्सोप्लाज्मा है, ये सब क्या, ये सब लगातार शरीर पे इन्फेक्शन कर रहे होंगे, तो इन्फेक्शन करेंगे तो ढेर सारे Symptoms भी फिर नज़र आने लगेंगे, ठीक है। इसकी Diagnose करने के लिए एक टेस्ट होता है, उसको बोलते हैं क्या? एलिसा। क्या बोलते हैं? एलिसा। एलिसा, एली, एलिजा नहीं है, एलिसा एंजाइम लिंक्ड इम्यूनोसॉर्बेंट एसे, ठीक है, याद रखिएगा, ठीक है। तो इसके डायग्नोसिस होती है इसी टेस्ट से होती है, ठीक है। अगला देखो ट्रीटमेंट देख लो भैया, ठीक है, ट्रीटमेंट देख लो। ये एंटीवायरल ड्रग्स दी जाती हैं इस दौरान, ठीक है, ये मतलब पार्शली इफेक्टिव होती हैं, ठीक है, बट ये मतलब ज़िंदगी थोड़ी सी बढ़ा सकती हैं लेकिन मौत से नहीं बचा सकती हैं, ठीक है, जो कि इनएविटेबल है, ठीक है, मतलब आनी है जो कि नहीं टाली जा सकती। बट ये है कि भैया अगर बंदा दो साल जीने वाला है तो ये है कि दस साल जी सकता है बंदा या पाँच साल जी सकता है, लेकिन उसका मरना निश्चित है क्योंकि ये इन्फेक्शन इस तरह का इतना घातक है। लेकिन अभी अब खैर बहुत ज़्यादा हम हाई लेवल की बातें नहीं करेंगे, रिसर्च लेवल की, ठीक है, अभी हम सिर्फ आपके लेवल की बात करेंगे जिससे आपका काम हो जाए, आपका सवाल निकल जाए, ओके। वो जब मौका मिलेगा तो फिर रिसर्च वाली बातें भी कर लेंगे कि इसके भी ट्रीटमेंट करेंगे, इससे भी बंदे ठीक करेंगे, ठीक है, तो उसकी बातें बाद में, ठीक है। AIDS से प्रिवेंशंस की बात करी जाए, ठीक है, तो you know about the prevention is better than cure, है ना, अगर रोकथाम करी जाए तो इलाज की ज़रूरत ही नहीं पड़ेगी, ठीक है। पहली बात तो देखो ड्रग अब्यूज़ बंद करना चाहिए, ठीक है। अब लोगों को AIDS के बारे में बताना चाहिए, ठीक है। देखो मोस्ट ऑफ हमारी सोसाइटी में क्या होता है, अगर किसी से ये कह दो कि आ, आप कॉपुलेट कर रहे हो, ठीक है, मतलब अगर आप मल्टीपल सेक्सुअल पार्टनर हैं आपके पास, ठीक है, और आप कॉपुलेट करते हो तो आपको क्या चाहिए? आपको चाहिए कि आप सिर्फ मतलब कॉपुलेशन करो, आप कॉन्डोम्स का यूज़ करो, मतलब प्रोटेक्टिव सेक्स करो। लेकिन लोगों के ये बात खोपड़ी में नहीं जाती, उनको लगता है कि जैसे ये कोई तफरी मजाक की बात कर रहे हैं। मतलब अगर किसी के सामने आप किसी कॉन्ट्रासेप्टिव का नाम लो, किसी प्रोटेक्टिव पिल्स का नाम लो या किसी किसी बैरियर मेथड का नाम लो, तो लोगों को लगता है कि ये पागल है, ये चूतिया, इनको तमीज़ नहीं है, ये जो है ना मतलब बस आए हैं लोगों का मजाक करने। तो अगर ऐसे ही मजाक है तो मार्केट में कॉन्डोम्स क्यों मिलते हैं? उनको नहीं बेचना चाहिए, है कि नहीं है? तो इसीलिए हमारे ज़माने में, हमारे समाज में बच्चों को इस बात को लेकर अवेयर करते ही नहीं है। तो अगर आप अवेयर नहीं करोगे तो बच्चे गलती करेंगे, बच्चे गलती करेंगे तो झेलना पड़ेगा उनको। तो अगर उनको ये बात पहले से पता होगी कि भैया इन सब चीज़ों से आपको नुकसान, तो चीज़ें अगर नुकसान करती हैं तो उन बच्चों को उनके बारे में हमें अवेयर करना चाहिए। बट हमारे समाज में ऐसा कुछ नहीं होता। सो इसीलिए बच्चा लोग, ठीक है, सवाल मन में कोई भी हो, अगर आप थोड़े वेल एजुकेटेड हो, थोड़े मतलब हायर एजुकेशन में हो, तो आप अपने माँ बाप से, अपने टीचर से खुल के सवाल करो, क्योंकि अगर सवाल आप नहीं करोगे तो जवाब आप ही को नहीं मिलेगा, नुकसान आप ही फिर उठाओगे, ठीक है। तो एजुकेट होना चाहिए लोगों को इसके बारे में, ठीक है। डिस्पोजेबल नीडल्स का इस्तेमाल करना चाहिए, सिरिंज का इस्तेमाल करना चाहिए। तो ये सारी बातें हमने अभी तक बात कर ली, ठीक है। और साथ साथ में फ्री डिस्ट्रीब्यूशन ऑफ कॉन्डम्स की भी बात है कि नॉर्मली लोगों को इनके बारे में बताना चाहिए कि भैया अगर हम इन बैरियर मेथड्स का यूज़ करेंगे तो अपने आप को इस इन्फेक्शन से बचा सकते हैं, ठीक है। इवन पूरा वर्ल्ड इन सब चीज़ों से जूझ रहा है, आपको मालूम है क्या? लेकिन आपके तक कोई ख़बर तो बताने आएगा नहीं कि भैया वहाँ पर वो, वहाँ पर वो, ठीक है, ठीक है। और जो ब्लड बैंक होते हैं, ठीक है, वो जो मतलब ब्लड सेव करते हैं, ठीक है, ब्लड स्टोर करते हैं, वो एचआईवी से सेफ होना चाहिए, वो इन्फेक्टेड नहीं होना चाहिए, ठीक है। और अगर कोई मतलब एचआईवी पॉजिटिव बंदा है तो रेगुलर चेकअप्स उसे कराने चाहिए, ठीक है। और साथ साथ में एडवोकेटिंग सेफ सेक्स हमेशा हमें उसके बारे में बताना चाहिए। तो ये सब प्रिवेंशंस हैं AIDS के, तो ये कंडीशंस हमें पता होनी चाहिए। हमें क्या, जो भी बच्चा हाई स्कूल या इंटरमीडिएट में है तो हमें उन, इन सब, उन सबको इन सब चीज़ों के बारे में अवेयर करते रहना चाहिए, ठीक है। तो ये हमारी जिम्मेदार होती है, जिम्मेदारी होती है। बड़े होने का सिर्फ ये मतलब नहीं है कि छोटों पे धौंस जमाई जाए, बड़े होने का सिर्फ ये मतलब नहीं है कि छोटों को पीटा जाए, ठीक है। बड़े होने का यही मतलब है कि अपनी बड़े होने की जिम्मेदारी निभाई जाए, ठीक है, और अपने छोटों को समझाया जाए, ठीक है। तो अगला topic आ जाते हैं भैया क्या, Cancer. तो ज़रा ध्यान से सुनिएगा इस topic के बारे में, ठीक है। तो ये भी बहुत ही इंपॉर्टेंट topic है, ठीक है, इंपॉर्टेंट topic ये भी है, तो हम पहले ही बता दे रहे हैं इसके बारे में कि इंपॉर्टेंट है। तो बच्चा लोग ध्यान से पढ़िएगा ताकि ये दिमाग में आपके बसा रह जाए, ठीक है। देखो Cancer का मतलब क्या होता है, सिंपल सी बात है कि जब अनकंट्रोल्ड, ठीक है, एबनॉर्मल ग्रोथ हो किसी भी सेल की, किसी भी टिश्यू की, तो वो बनाता है हमेशा क्या, ट्यूमर। क्या बनाता है, ट्यूमर। ट्यूमर समझते हो, मतलब टिश्यू मतलब जो होगा बढ़ जाएगा, उसको हम लोग नॉर्मली ट्यूमर कह देंगे, या उसको मास ऑफ सेल्स कह सकते हैं। जैसे देख रहे हो कि इनके भैया जी के मुंह में देखो जरा हाल क्या हो रहा है, ठीक है। ये देखो कैसे मुंह में अननेसेसरी ग्रोथ हो रही है, देख रहे हो, देख रहे हो। तो ये जो इरेगुलर ग्रोथ हो रही है, अब नॉर्मल अनकंट्रोल्ड मल्टीप्लिकेशन हो रहा है सेल का, इसकी वजह से अंदर लगातार मांस बढ़ता जा रहा है। तो जब उस मांस को काट के निकाला गया बाहर, जरा देखो ये मांस इतना बड़ा लगभग हो गया, हो गया नहीं हो गया। तो ये क्या सेल को करना चाहिए था ऐसा ना, क्योंकि सेल के पास अपनी एक प्रॉपर्टी होती है, अभी बताएंगे कॉन्टैक्ट इनहिबिशन क्या होता है। तो जब उसने इसको तोड़ा होगा तो जाहिर सी बात है कि सेल एबनॉर्मल ग्रोथ करेगी। भाई अगर नॉर्मल ग्रोथ ना करती तो हमारे दोनों कान बराबर कैसे होते, है कि नहीं है? हमारे दोनों जबड़े जो हैं वो एक मतलब दूसरे पे सेट क्यों होते? निकला होता आगे जाकर वो थोड़ा सा आगे एकदम डंपर बना होता गाड़ी का, ऐसा है क्या? पांचों उंगलियां जो नॉर्मल होनी चाहिए, नॉर्मल है ऐसा कि वो निकल गई बहुत ऊपर, उससे आप ज़्यादा छुड़ा रहे हो, ऐसा होता है क्या? नहीं नहीं, ये सब नॉर्मल ग्रोथ है। तो नॉर्मल ग्रोथ का नतीजा होगा कि आप नॉर्मल शेप एंड साइज में देखोगे आपकी जो सेल्स होंगी वो नॉर्मल ग्रोथ शो करेंगी। लेकिन जब कभी भी ये एबनॉर्मेलिटी शो करती हैं तो कुछ ऐसा ही नतीजा होता, मतलब ये लगातार अननेसेसरी ग्रोथ करने से मास ऑफ सेल्स बन के तैयार हो जाएगा, एक टिश्यू का एक लोथड़ा बन के तैयार हो जाएगा। ये इनसाइड द बॉडी भी हो सकता है और बॉडी के सरफेस भी, भी हो सकता है। तो उसी को कहते हैं क्या, ट्यूमर। क्या कहते हैं, ट्यूमर। अब देखो सेल्स के पास एक प्रॉपर्टी, ज़रा इसको समझिएगा कि सेल्स के पास एक प्रॉपर्टी होती है। अब वो प्रॉपर्टी क्या है ज़रा हम बताने जा रहे हैं, ज़रा ध्यान से देख लीजिएगा भैया, ठीक है।
सेल के पास हमने कहा एक प्रॉपर्टी होती है, ठीक है। उस प्रॉपर्टी की बात करें तो उस प्रॉपर्टी को कहते हैं क्या, कॉन्टैक्ट इनहिबिशन। क्या कहते हैं, कॉन्टैक्ट इनहिबिशन, ठीक है। कॉन्टैक्ट इनहिबिशन कुछ ऐसे ज़रा समझो जरा, एक सेल ये है, एक सेल ये, एक सेल ए मान लो, इधर सेल बी मान लो, इधर सेल सी मान लो, ठीक है। इन तीनों के बीच में एक प्रॉमिस हुआ होता है, <laughs> प्रॉमिस ही समझ लो, ठीक है, कि हम लोग अनकंट्रोल्ड ग्रोथ शो नहीं करेंगे, अनकंट्रोल्ड ग्रोथ शो नहीं करेंगे। अगर ऐसा होगा तो दूसरी वाली सेल्स क्या करेगी, उसको इनहिबिट करेगी। मतलब अगर ए वाली ने क्या करना शुरू कर दिया, अनकंट्रोल्ड ग्रोथ शो करना शुरू करा, तो बी वाली और सी वाली चप्पल लेके उसको पीटेंगी। तो चप्पल लेके पीटेंगी तो ज़रा ये बताओ क्या वो ग्रोथ कर पाएगी, उसकी तो डेथ हो जाएगी, उसको ख़त्म कर दिया जाएगा क्योंकि वो कैंसर सेल बनने वाली थी। तो ये प्रॉपर्टी होती है कॉन्टैक्ट इनहिबिशन कि साथ साथ रहेंगे और एक दूसरे को अननेसेसरी ग्रोथ करने से रोकेंगे। This is called the property of contact inhibition, ठीक है। तो ये सेल के बीच का प्रॉमिस था, लेकिन जब ये प्रॉमिस टूटता है, ठीक है, जब ये प्रॉमिस टूटेगा तो टूटने पे कॉन्टैक्ट इनहिबिशन भी खत्म हो जाएगा। कॉन्टैक्ट इनहिबिशन खत्म हुआ तो अनकंट्रोल्ड ग्रोथ बार बार शो होगी, तो अनकंट्रोल्ड ग्रोथ शो होगी तो इसका नतीजा क्या निकलेगा कि मास ऑफ टिश्यू बनके तैयार हो जाएगा, ठीक है, मास ऑफ सेल्स बनके तैयार हो जाएगा, ठीक है। तो कह रहे हैं कि जो नॉर्मल सेल्स होती हैं ये शो करती हैं क्या, कॉन्टैक्ट इनहिबिशन। क्या करती हैं, कॉन्टैक्ट इनहिबिशन। एक दूसरे के साथ कांटेक्ट में रहेंगे और उसकी अनकंट्रोल्ड ग्रोथ को रोकेंगे भी, ठीक है, समझ में आई। तो कैंसर सेल जो होती है उसके पास ये प्रॉपर्टी नहीं होती, वो कहती ना हम किसी के कांटेक्ट में हैं ना हम इनहिबिशन शो करेंगे, मेरी जो मर्जी, हम अपनी मन के राजा हैं, जितना बड़ा उतना बड़ा ट्यूमर बनाएंगे, तुम मेरा कुछ कर पाओगे क्या। तो बगल वाली सेल्स को भी क्या करेगी, उससे भी न्यूट्रिशन ले लेके वो उसको मारना शुरू कर देगी। तो यहाँ पर कॉन्टैक्ट इनहिबिशन की प्रॉपर्टी तो खत्म हो चुकी है। तो क्या ट्यूमर सेल या कैंसर सेल ये प्रॉपर्टी शो करती है? नहीं शो करती, ठीक है। अब आ जाओ, तो ये बात तो हमने नॉर्मली आपको बताई, दो इंपॉर्टेंट बातें जो थी कैंसर के बारे में, ट्यूमर के बारे में, ठीक है। टाइप्स ऑफ ट्यूमर देखो, ठीक है। टाइप्स ऑफ ट्यूमर की अगर आप बात करोगे तो ये हमेशा दो तरह के होते हैं, ठीक है। दो तरह का जो पहला इसका जो शुरुआती फॉर्म होता है उसको कहते हैं बेनिग्न। क्या कहते हैं? बेनिग्न, ठीक है। याद रखिएगा कि बेनिग्न क्या होता है, मैलिग्नेंट क्या होता है, अभी सारी बातें हम लोग करेंगे, ठीक है। तो बेनिग्न मतलब शुरुआती होता है, स्टार्टर होता है, और मैलिग्नेंट जो होता है ये बहुत ही घातक होता है, बहुत ही जानलेवा होता है। तो अभी इसके बारे में शुरुआत से सारी बातें होने वाली है कि what is benign tumour and what is malignant tumour, दोनों की अपनी अपनी प्रॉपर्टीज हैं, जरा ध्यान दीजिएगा उस पर, ठीक है। अगर बात करें ट्यूमर्स की तो बेनिग्न ट्यूमर पे आ जाओ, ठीक है। बेनिग्न ट्यूमर जो होता है ये कन्फाइंड प्लेस पे होता है, मतलब बहुत ज़्यादा जगह नहीं गिरेगा, अगर थोड़ी जगह अगर बढ़ रहा होगा तो थोड़ी जगह पर ही ये बढ़ रहा होगा, ठीक है। और साथ साथ में ये ज़्यादा फैलता भी नहीं, दूसरे पार्ट्स में नहीं फैलेगा, जिस जगह पर होगा वहीं पर थोड़ा बहुत फैलेगा बहुत ज़्यादा नहीं फैलेगा, इसलिए मैंने कहा कि कन्फाइंड ग्रोथ होती है, ठीक है। और साथ साथ में अब अगर ये बढ़ रहा होगा तो ये कॉन्टैक्ट इनहिबिशन तो प्रॉपर्टी खत्म हो गई, तो अगर कॉन्टैक्ट इनहिबिशन प्रॉपर्टी खत्म हो गई तो जब ये अननेसेसरी ग्रोथ करेगा तो आसपास में थोड़ा बहुत डैमेज भी करेगा, तो डैमेज होगा लेकिन थोड़ा बहुत डैमेज होगा। तीनों बातें ज़रा देख लो जो मैंने भी आपको बोली है। कह रहे confined to a place at its origin, जहां पर बनेगा ये वहीं पर रहेगा, बहुत ज़्यादा नहीं फैलेगा, ठीक है। और ये दूसरे पार्ट में भी नहीं फैलेगा, तो they do not spread to the other parts, ठीक है, and also cause little damage, ठीक है, not much more, not huge damage, ठीक है, just cause little damage, okay. तो ये बेनिग्न का मैंने दिखाया कि बेनिग्न जिस जगह पर है वो वहीं पर है, कभी टंग में भी हो सकता है, ठीक है। जो ये जिंजाइवा होता है कभी कभी ये बढ़ जाते हैं, मतलब जो ये जबड़े के ऊपर जो ये वो क्या बोलते हैं गम्स होते हैं, ये बढ़ जाते हैं, जिंजाइवा कहते हैं, ठीक है। इसके अलावा जो ये बक्कल म्यूकोसा होती है वहाँ पर भी देखने को मिल जाता है, या इसके अलावा जो पैलेट तालू होते हैं, तालू नीचे ऊपर ये जो है इनमें भी देखने को मिल जाता है, ठीक है। तो ये Benign tumor है, ठीक है। तो Benign tumor की खासियत तो हमने आपको बताई, लेकिन उसके बाद देखो ये Benign tumor इधर बना कि जहाँ पर बना कन्फाइंड प्लेस पे, ये नहीं इधर उधर भाग रहा है, ठीक है। अभी मैलिग्नेंट मिलेगा कि मैलिग्नेंट की बात अभी हम लोग कर रहे हैं, देखो आगे भैया मैलिग्नेंट, ठीक है। तो मैलिग्नेंट को हम लोग जो कहते हैं, ठीक है, आ, अब देखो उसके पास एक प्रॉपर्टी है उसको बोलते हैं मेटास्टेसिस, और मेटास्टेसिस प्रॉपर्टी जो आएगी ये बाद में आएगी जब ये थोड़ा बहुत ज़्यादा घातक हो जाएगा, ठीक है, अभी बता रहे हैं इसके बारे में, ठीक है। अब जो ये जो ये प्रोलिफरेटिंग सेल्स होती हैं ये बहुत तेज़ी से ग्रो कर रही होती है, मतलब जो अगल बगल जो आसपास सेल को डिस्ट्रॉय कर रही होती हैं, क्योंकि ट्यूमर सेल्स हैं तो इनको ग्रोथ करने के लिए न्यूट्रिशन भी ज़्यादा चाहिए होगा। तो अगर ग्रोथ करने के लिए न्यूट्रिशन ज़्यादा चाहिए होगा तो अगल बगल सेल से कॉम्पिटिट करेंगी, कॉम्पिटिट करके उनका न्यूट्रिशन छीन लेंगी और इनको स्टार्व कर देंगी, मतलब उनकी जान ले लेंगी, उनसे खाना छीन के उनको भूखा मरने को छोड़ देंगे, this is called starvation, ठीक है। और दूसरी सेल को सराउंड, मतलब जो आसपास की सेल सराउंडेड होंगी उनको भी इन्वेट करेंगे, मतलब जो नॉर्मल टिश्यू, मतलब मान लो बीच में ये ट्यूमर कोई बन रहा है और उसके साइड में कुछ सेल्स हैं, तो जब ये बढ़ेगा तो जो आसपास की सेल्स होंगी उनको भी डैमेज, तो आसपास की सेल तो नॉर्मल टिश्यूज हैं, नॉर्मल सेल्स हैं, तो ये साला उसको भी डैमेज करना शुरू कर देगा। तो अगर उसको डैमेज करना शुरू करेगा तो ये भैया हमारे लिए घातक है, ठीक है, जिसके भी शरीर में है ये घातक है, ठीक है। अब देखो कह रहे हैं due to active division and the growth, लगातार जब ये एक्टिव डिवीजन कर रहा है, ग्रोथ कर रहा है, they starve the normal cells, the normal cells होंगी उनको भूखा मार देगा, क्योंकि उनसे न्यूट्रिशन ले लेगा, उनसे कॉम्पिटिशन करेगा न्यूट्रिशन, क्योंकि अगर इसको ग्रोथ करे तो न्यूट्रिशन ज़्यादा चाहिए, तो स्टार्व करके उसको मारेगा, ये बात तो हम पहले ही बता चुके थे, ठीक है। कह रहे हैं cells slough from the tumor reach other side by blood where they can form a new tumor, this is called metastasis. Metastasis property is the dangerous property of this malignant tumor, ठीक है। क्यों ऐसा होता है? क्योंकि मेटास्टेसिस में क्या होता है कि जो भी ट्यूमर सेल्स बन रही होती हैं, ठीक है, ये Cancer सेल जो होगी, ये Cancer सेल क्या करती है कि जहां पर बनी थी वहां से निकल के जाएगी और किसी दूसरे टिश्यू पे जाकर ट्रैप हो जाएगी। जब टिश्यू पे जाकर ट्रैप होगी तो वहां पर एक नया ट्यूमर बना देगी। ज़रा सोचो कि एक जगह पर बना और बनने के बाद दस जगह पे चला गया, तो एक ट्यूमर अब कहाँ कहाँ फैल गया, दस जगह।
वो दस जगह पे बना, अपने आप को बड़ा करा और फिर दस जगह फैल गया, तो हंड्रेड जगह फैल के नहीं फैल गया। तो this property of malignant tumour is called the metastasis. क्या कहलाती है? मेटास्टेसिस। तो भैया याद रखिएगा। तो देख लो मैलिग्नेंट ट्यूमर में देखो जो इस सेल्स बनी थी ये देखो क्या कर रही है, ये देखो माइग्रेट करके किसी दूसरी सेल के पास जा रही है, दूसरे टिश्यू के पास जा रही हैं, और जहाँ कहीं पर भी जाएंगी वहाँ पर भी ये क्या करेंगी, वहाँ पर भी ये प्रोलिफरेशन करेंगी, मतलब दूसरे को मारा तोड़ी करेंगी और क्या करेंगी, अपना न्यूट्रिशन लेंगी और अपनी ग्रोथ शो करेंगी, ठीक है। तो देखो ये मैलिग्नेंट Cancer का ऐसा डायग्राम दे रखा है कि नेबर टिश्यू में जाकर ये इन्वेड करता है, इन्वेड करने के बाद ब्लड स्ट्रीम में आ जाता है, ब्लड स्ट्रीम में आने के बाद जहाँ कहीं पर भी जाकर इटक जाएगा वहाँ पर जाकर एक नया ट्यूमर बना देगा। तो this is the dangerous property of the malignant tumour, ठीक है। तो दो तरह के ट्यूमर आपने पढ़ा, कौन सा पढ़ा, बेनिग्न पढ़ा और मैलिग्नेंट पढ़ा। ट्यूमर अच्छा नहीं है बट मैलिग्नेंट के हिसाब से जो बेनिग्न है वो थोड़ा अच्छा है, ठीक है। इसको ठीक भी करा जा सकता है, ये ठीक भी हो सकता है अगर अर्ली Diagnose हो जाए अर्ली, ठीक है, तो इस केस में, ठीक है। अब देखो ऐसे सब्सटेंस, ठीक है, the substance which causes cancer is called the carcinogens, ठीक है। ऐसे सब्सटेंस जो का, मतलब ऐसे सब्सटेंस, ऐसी चीज़ें जो Cancer कॉज करती हैं वो कहलाते हैं क्या, कार, जैसे कि म्यूटाजन सुना होगा वैसे ही क्या है, कार्सिनोजेंस है, ठीक है। तो Causes ऑफ Cancer, ठीक है, तो Cancer के कॉज हैं भी नीचे बता रहे हैं, ठीक है। तो कार्सिनोजेंस जो होते हैं, कार्सिनोजेंस कुछ नहीं होते, ये सब्सटेंसेस होते हैं। क्या होते हैं? सब्सटेंसेस होते हैं जो कि Cancer कॉज करते हैं, वही कहलाते हैं क्या, कार्सिनोजेंस। अब ये कार्सिनोजेंस फिजिकल भी हो सकते हैं, केमिकल भी हो सकते हैं, बायोलॉजिकल भी हो सकते हैं। तो भैया ये, अ, फिजिकल हमने बना दिया, केमिकल बना दिया और बायोलॉजिकल बना दिया, ठीक है। तो ये तीनों हमने यहाँ पर बना दिया, ठीक है। ज़रा देख लीजिए, ये पहला, ये दूसरा और ये तीसरा, ठीक है। तो कार्सिनोजेंस तो ये Cancer कॉजिंग एजेंट है, तो ये Cancer कॉजिंग सब्सटेंस बोल लो, Cancer कॉजिंग एजेंट बोल लो, बात एक ही है, बात समझ में आनी चाहिए, ठीक है। अब देखो फिजिकल एजेंट क्या, ये आयनाइजिंग रेडिएशन हो सकता है, जैसे कि आयनाइजिंग रेडिएशन में अगर आप देखोगे तो एक्सरेज हैं, गामा रेज हैं, ठीक है। और नॉन आयनाइजिंग में देखोगे तो यूवी रेज होती है। तो यहाँ पर लिख रखा है कि आयनाइजिंग रेडिएशन जो होता है वो जैसे कि एक्सरेज होती हैं और साथ साथ में गामा रेज होती हैं, और इसके अलावा जो नॉन आयनाइजिंग होता है वो यूवी रेज होती हैं, ठीक है। ये देखो, ठीक है। तो ये फिजिकल एजेंट हो गए। केमिकल एजेंट में जैसे कि, अ, टोबैको का धुआं है, ठीक है, मतलब तंबाकू का जो स्मोक होता है ये मेजर कॉज होता है लंग्स Cancer का। इसके अलावा जो विनाइल क्लोराइड होता है, कैफीन, कॉफ़ी वॉफ़ी में कैफीन भी मौजूद होता है, ठीक है। तंबाकू लेते हो तो तंबाकू में भैया निकोटीन होता है। इसके अलावा जो मस्टर्ड गैस होती है जिसको सेकेंड वर्ल्ड वॉर में इस्तेमाल करा गया था सबसे पहले, तो ये सब चीज़ें जो होती हैं सब चीज़ें Cancer कॉज कर देती हैं। And these are the chemicals, so they are called the chemical agent या chemical carcinogens, okay. Now comes on biological agent. तो बायोलॉजिकल एजेंट में नॉर्मली वायरस होते हैं। वायरस को कहते हैं क्या, ऑन्कोजेनिक वायरस। क्या कहते हैं, ऑन्कोजेनिक वायरस, ठीक है। या सेलुलर ऑन्कोजीन भी होता है, मतलब हमारी बॉडी में ही मौजूद है प्रोटो ऑन्कोजीन, मतलब हमारी हर सेल में प्रोटो ऑन्कोजीन होता है।
कब जाने ये कन्वर्ट हो जाए ऑन्कोजीन में और वो सेल ग्रोथ करने लगे कैंसरस सेल की तरह। समझ में आई बात नहीं आई? तो प्रोटो ऑन्कोजीन हमारे सेल में पहले से मौजूद है। प्रोटो ऑन्कोजीन किसी भी वजह से, चाहे वो बायोलॉजिकल एजेंट हो, चाहे वो केमिकल एजेंट हो, चाहे वो फिजिकल एजेंट हो, इन तीनों एजेंट्स की वजह से अगर वो एक्टिवेट होता है, एक्टिवेट होने के बाद प्रोटो ऑन्कोजीन का कन्वर्जन जो होता है वो ऑन्कोजीन में हो जाता और ये अब ऑन्कोजीन के बन के तैयार हो जाता, तो ये प्रॉपर्टी शो करने लगता किसकी तरह, एक कैंसरस सेल की तरह, और ये अनकंट्रोल्ड ग्रोथ शो करना, मतलब आपकी हर सेल के पास ये प्रॉपर्टी है कि वो कैंसरस ग्रोथ शो करती है। लेकिन सेल के पास एक और बहुत ही अच्छी प्रॉपर्टी थी, उसको हमने कहा, क्या कहा था, उसको कहा था कॉन्टैक्ट इनहिबिशन। तो इस तरह से नॉर्मल, अ, कैंसरस सेल को डिस्ट्रॉय करा जा सकता है, ठीक है। तो ऑन्कोजेनिक वायरस भी हो सकते हैं और साथ साथ में सेलुलर ऑन्कोजीन, मतलब जो प्रोटो ऑन्कोजीन होता है जो हमारे सेल में मौजूद होता है, जब ये नॉर्मल सेल्स में एक्टिवेट हो जाता है प्रोटो ऑन्कोजीन, तो ये कन्वर्ट हो जाता है किसमें, ऑन्कोजीन में। तो प्रोटो ऑन्कोजीन जब कभी भी ऑन्कोजीन में कन्वर्ट होता है तो ऑन्कोजेनिक ट्रांसफॉर्मेशन हो जाता है सेल का, और सेल किसकी तरह बिहेव करती है, एक कैंसर सेल की तरह बिहेव करना शुरू कर देती है, ठीक है। तो कैंसर के डिटेक्शन है और Diagnose है। तो डिटेक्शन के लिए बायोप्सी टेस्ट होता है, याद रखिएगा बायोप्सी टेस्ट होता है, ठीक है। इमेजिंग टेक्नोलॉजी होती है, ठीक है। इमेजिंग टेक्नोलॉजी के लिए जैसे कि आप सीटी स्कैन का इस्तेमाल करते हैं, ठीक है। सीटी स्कैन के अलावा एमआरआई का इस्तेमाल होता है, एक्सरेज का इस्तेमाल होता है, ठीक है। एंटीबायोटिक का भी इस्तेमाल हो सकता है और साथ साथ में कुछ बायोलॉजिकल टेक्निक्स भी होती है तो उनका भी इस्तेमाल। सभी के बारे में अभी यहाँ पर बात हो रही है। पहला देख लो भैया बायोप्सी क्या होता है, पहला देख लो क्या बायोप्सी क्या होता है, ठीक है। क्या कहते हैं, कहते हैं कि एक पतला सा पीस काटते हैं जिस सस्पेक्टेड टिश्यू होता है, जहाँ पे लगता है कि भैया हाँ यहाँ पर ये कैंसरस ग्रोथ हो रही है, तो उस सस्पेक्टेड टिश्यू का एक छोटा सा पीस काटा जाता है, उसको स्टेन करते हैं और माइक्रोस्कोप में लगाकर उसको क्या करते हैं, स्टडी करते हैं। इस स्टडी को कहते हैं क्या, हिस्टोपैथोलॉजिकल स्टडी। क्या कहते हैं, हिस्टो मतलब टिश्यू की स्टडी करी जा रही है तो हिस्टोपैथोलॉजिकल स्टडी कहा जाता है, ठीक है। कह रहे in case of leukaemia, leukaemia मतलब जब ब्लड कैंसर होता है, ठीक है। ल्यूकेमिया मतलब क्या होता है, लिख देते हैं थोड़ा, ल्यूकेमिया का मतलब होता है ब्लड कैंसर, ठीक है। ल्यूकेमिया क्या होता है, ब्लड कैंसर। तो ब्लड कैंसर में जो हिस्टोपैथोलॉजिकल स्टडी होती है और बायोप्सी होती है, ये देखो जरा यहाँ पर, ठीक है। तो बोन सॉरी ब्लड या बोन मैरो टेस्ट करा जाता है और साथ साथ में इंक्रीज सेल काउंट, कि सेल लगातार कितनी बढ़ रही है, ठीक है। तो नॉर्मल सेल काउंट सबका अपना अपना होता है, जैसे कि आरबीसीज हैं, ठीक है, फिफ्टी फोर मतलब फाइव पॉइंट फोर मिलियन, ठीक है, आरबीसीज होती हैं, ठीक है, पर मिलीमीटर ऑफ क्यूब होती हैं, ठीक है। आठ से दस हज़ार डब्ल्यू बी सीज होती हैं, तो मतलब पर सेंट पर मिली, पर मिलीमीटर ऑफ क्यूब, ठीक है। तो लेकिन इनकी वैल्यू अगर बढ़ी हुई होती है तो उस केस में हम सब स्टडी करते हैं, ठीक है। तो ये सेल काउंट करके भी क्या करा जा सकता है, आ, टेस्ट का पता लगाया जा सकता है इन केस ऑफ ब्लड, ठीक है। तो ब्लड के केस में ये करा जाता है, बाकी टिश्यू केस में तो क्या करा जाता है, हिस्टोपैथोलॉजिकल स्टडी कर ली जाती है, ठीक है। बाकी इमेजिंग टेक्निक जो होती है, इमेजिंग टेक्निक में हमने कहा था कि भैया रेडियोग्राफी मतलब एक्सरेज का इस्तेमाल करते हैं, या सीटी स्कैन, सीटी स्कैन हो गया, कंप्यूटराइज टोमोग्राफी होती है, ठीक है। इसमें थ्री डी इमेज बनती है इंटरनल ऑब्जेक्ट की जो भी हमारे अंदर मौजूद है, तो उससे लग के पता लगाया जा सकता है। इसके अलावा जो एम आर आई है, मैग्नेटिक रेजोनेंस इमेजिंग जो होता है, इसमें भी पता लगाया जा सकता है, मतलब मैग्नेटिक वेव्स जो होती हैं उनसे चीज़ों को पता लगाना, ठीक है, तो वो कहलाता है एमआरआई, ठीक है। तो ये इमेजिंग टेक्निक्स होती हैं, एक्सरेज होता है, सीटी स्कैन होता है और साथ साथ में क्या होता है, एमआरआई होती है, ठीक है। तो फिजियोलॉजिकल चेंजेस जो होते हैं वो सब पता लग सकते हैं, ठीक है, एमआरआई से नॉर्मली, तो उसमें कोई खासा मतलब वो नहीं है, ठीक है। अब Cancer डिटेक्शन जो Diagnose थी हम लोग उसमें हमने ये भी बात की थी कि अभी हम लोग एंटीबॉडीज़ का इस्तेमाल करेंगे कि एंटीबॉडीज़ के इस्तेमाल से भी मतलब जो Cancer स्पेसिफिक एंटीजन होता है उसके खिलाफ एंटीबॉडीज़ अगर रिएक्शन दे रही होंगी तो उसका मतलब शरीर में क्या कोई ना कोई Cancer बन के तैयार या कोई ना कोई ट्यूमर बन के तैयार हो रहा है। तो ये तरीका भी होता है पता लगाने का, ठीक है। देख लो यहाँ पर ये मोनोक्लोनल एंटीबॉडीज़ बनाई जा रही है, ये Cancer सेल है, अगर उसके साथ डिटेक्ट कर रही होगी तो जाहिर सी बात है कि वो मतलब प्रोटीन शो मतलब वहाँ पर Symptom शो करेगी, या वहाँ पर जो भी हम टेस्ट करेंगे तो टेस्ट करने के बाद जो भी सैंपल होगा वो सैंपल हमको यहाँ से मतलब आसानी से पता चल सकता है कि हाँ भैया सैंपल में ऐसा कुछ मौजूद है कि जहाँ पर एंटीजन एंटीबॉडी रिएक्शन हो गई है, ठीक है। तो अगला देखो ये मॉलिक्यूलर बायोलॉजी टेक्निक्स होती हैं, ठीक है। इसमें क्या करते हैं, इसमें डिटेक्ट करने के लिए, ठीक है, to detect the cancer related genes such individual should avoid the carcinogens, ठीक है। तो मतलब मॉलिक्यूलर बायोलॉजी की टेक्निक में एक बात ये कही गई है कि ऐसे लोग जिनमें खतरा होता है पहले से ही, उनको क्या मतलब जिन लोगों में ख़तरा होता है Cancer होने का, उन लोगों को पहले से ही क्या करा जाता है, ऐसे कार्सिनोजन से कहा जाता है कि आप दूर रहें। कार्सिनोजेंस कुछ भी हो सकता था, फिजिकल भी हो सकता था, केमिकल भी हो सकता था और साथ साथ में बायोलॉजिकल भी हो सकता है, लेकिन ख़ास करके उनसे केमिकल कार्सिनोजन जैसे कि टोबैको का स्मोक होता है, तो उन सब चीज़ों से दूर रहने को कहा जाता है ताकि वो अपने आप को पहले से ही बचा सकें, ठीक है, वैसी कोई नौबत ना आए, ठीक है। अब Cancer का ट्रीटमेंट देख लो, तो ट्रीटमेंट भैया रेडियोथेरेपी भी है, कीमोथेरेपी भी है, इम्यूनोथेरेपी भी है और सर्जरी भी है, ठीक है। ये चारों चीज़ें मेनली जो होती है परफॉर्म करी जाती हैं, ठीक है। रेडियोथेरेपी में क्या करा जाता है, देखो ज़रा सुनो, ध्यान सुनना एक एक बात। रेडियोथेरेपी में क्या है, कीमोथेरेपी में क्या है, इम्यूनोथेरेपी में क्या है और साथ साथ में सर्जरी। तो सर्जरी तो सभी लोग समझ समझ रहे होगे, ठीक है। सर्जरी में क्या काट पीट के अलग कर दो, लेकिन इन तीनों में ज़रा देखो क्या होता है। जो रेडियोथेरेपी होती है इसमें ट्यूमर सेल्स के ऊपर लीथल मतलब जानलेवा रेडिएशन मारा जाता है बार बार, ठीक है। लेकिन ये करा जाता है कि जो आसपास के tissues होते हैं उनको डैमेज ना करा जाए, ठीक है। सिर्फ उस ट्यूमर सेल पे रेडिएशन मार मार के मार मार के मार मार के उसको ख़त्म करा जा रहा होता है, ठीक है। कीमोथेरेपी में क्या करा जाता है, जो कीमोथेरेपेटिक ड्रग्स होती हैं, ठीक है, जिनके कुछ साइड इफेक्ट भी होते हैं जैसे कि बाल गिरने लगते हैं और अनीमिया हो जाता है, तो उनका इस्तेमाल करा जाता है। मतलब रेडियो एक्टिव दवाइयाँ होती हैं, तो रेडियो एक्टिव दवाइयाँ होंगी तो जाहिर सी बात है कुछ ना कुछ इफेक्ट भी हमारी बॉडी पे शो करेंगी, ठीक है। तो ये कीमोथेरेपी मतलब केमिकल्स दे के मतलब कीमोथेरेपेटिक ड्रग्स देकर मतलब क्या करा जाता है, Cancer का ट्रीटमेंट करा जाता है। इसके अलावा जो इम्यूनोथेरेपी होती है मतलब बॉडी की इम्यूनिटी बढ़ा दी जाए। आपको पता है कि आपके शरीर की जो इम्यूनिटी होती है वो किसी भी चीज़ को धोखा दे सकती है, मतलब किसी भी चीज़ को डिस्ट्रॉय कर सकती है, किसी भी चीज़ को ख़त्म कर सकती है, किसी भी बीमारी को ख़त्म कर सकती है, बशर्ते आपकी मेंटल हेल्थ अच्छी होनी चाहिए, ठीक है। हमेशा पॉजिटिव होना चाहिए चीज़ों को लेकर। अगर आपने कभी भी मतलब इन चीज़ों को सुना होगा कि वो बंदा पॉजिटिव रहता तो सुना होगा कि उसको कोई बीमारी नहीं है, क्योंकि उसका माइंडसेट ही कुछ ऐसा। तो अगर आपकी इम्यूनिटी अच्छी होगी, मतलब अगर आपका माइंडसेट अच्छा होगा, अगर आपका कंसंट्रेशन अच्छा होगा, तो आपकी इम्यूनिटी भी अच्छी होगी। अगर आपकी इम्यूनिटी अच्छी तो आपकी हेल्थ भी क्या होगी, अच्छी होगी, ठीक है।
तो पेशेंट को कुछ जैसे कि बायोलॉजिकल रिस्पॉन्स मॉडिफायर्स होते हैं, जैसे कि अल्फा इंटरफेरॉन्स हैं, तो ये सब दिया जाता है कि उसकी इम्यूनिटी क्या करी जाए और बढ़ा दी जाए। तो अगर इम्यूनिटी और बढ़ा दी जाएगी तो वो डिस्ट्रॉय कर सकती अपने आप ही ट्यूमर को। तो ज़रा सोचो कि हमारी इम्यूनिटी में कितना दम है। और यही तरीका इम्यूनोथेरेपी करके ही लोगों का, कुछ लोगों का, मतलब जिनको एज आ मतलब वॉलंटियर रखा गया था जो एच आई वी पॉजिटिव थे, तो उनको इम्यूनोथेरेपी करके ही उनका एच आई वी ठीक कर दिया। बाकी सर्जरी की बात तो आप नॉर्मली क्लियर कर समझ रहे होगे कि टिश्यू को काट के वहाँ से हटा दिया जाता है, तो दिस इज़ कॉल्ड सर्जरी, ठीक है। तो ये ख़त्म हो गया किस्सा हमारा किसका, Cancer का और एच आई वी का। तो ये दिहाड़े topic मतलब ख़त्म। आखिरी topic बचा है drugs and alcohol abuses, drugs smoking and alcohol abuses. ये भी इंपॉर्टेंट है क्योंकि यहाँ से जो सवाल बनते हैं वो ड्रग्स को लेके बनते हैं, ड्रग्स किस पार्ट से बनती है उसको लेके बनते हैं, ठीक है। और ड्रग्स किसका इफेक्ट क्या होता है बॉडी पे या उसके जो रिसेप्टर्स होते हैं वो बॉडी में कहाँ पर पाए जाते हैं, तो इन सब चीज़ों पे डिस्कशन बस होने वाला है, ठीक है। देखो ड्रग्स जो पढ़ोगे वो आप चार तरह की पढ़ने वाले हो, ठीक है, इसमें एक मेंशन नहीं है, ठीक है। एक जो पढ़ोगे वो आप Ophiods पढ़ोगे, ठीक है। एक जो पढ़ोगे वो आप cannabinoids पढ़ोगे, एक जो पढ़ोगे वो आप पढ़ोगे क्या, cocca alkaloids. और जो चौथी होती है वो क्या होती है, वो होती है nicotine alkaloids. क्या होती है, nicotine alkaloids, ठीक है। लिख देते हैं यहाँ पर, ठीक है, nicotine alkaloids, ठीक है, nicotine alkaloids, ठीक है। जैसे कि तंबाकू वम्बाकू होता है निकोशियाना टबैकम, तो उसी से नाम यह आ गया, ठीक है। तो इन्हीं चार का हम लोग नॉर्मली डिस्कशन करने वाले हैं। तो पहली बात कर लें Ophiods की, इसकी बात कर लें Ophiods. अब देखो ये जो Ophiods होते हैं ये कहाँ से निकलते हैं, ये ओपियम नाम सुना है आपने, ओपियम, पॉपी पॉपी पॉपी, तो ये पॉपी प्लांट से निकलता है। तो पॉपी प्लांट से जब ये निकलता है तो ये कहते हैं कि जो ये Ophiods होते हैं ये मॉर्फिन भी हो सकता है, हेरोइन भी हो सकता है, या इसी को हम लोग ब्राउन शुगर भी कहते हैं। देखो ये ब्राउन शुगर रखा है, हेरोइन रखी है, मॉर्फिन रखी है, ठीक है। तो ये मॉर्फिन है, हेरोइन है और साथ साथ में ब्राउन शुगर है, जिसको हम लोग Ophiods कहा जाता है, ठीक है। और ये जो बाइंड हो जाते हैं ये बाइंड होते हैं Ophiods रिसेप्टर से, और इनके रिसेप्टर्स कहाँ होते हैं, इनके रिसेप्टर्स होते हैं हमारे सेंट्रल नर्वस सिस्टम में होते हैं और साथ साथ में जीआईटी में होते हैं, मतलब गैस्ट्रो इंटेस्टाइनल ट्रैक्ट में होते हैं, ठीक है। तो जीआईटी में इनके रिसेप्टर्स होंगे या हमारे सेंट्रल नर्वस सिस्टम में होंगे, मतलब यही दो जगह होंगी जो रिसीव करेंगे इसको, ठीक है। एग्जाम्पल में मॉर्फिन, हेरोइन और साथ साथ में ब्राउन शुगर यहाँ पे रखा हुआ है, आप देख लो, ठीक है। अब देखो ये जो मॉर्फिन है ये निकलती कहाँ से है, तो ये मॉर्फिन जो होगी ज़रा देखो, सबसे पहले ये पॉपी प्लांट से निकलती है। देखो ये पॉपी प्लांट है, देख रहे हो, ये लेटेक्स उसका निकल रहा है, तो उसी के लेटेक्स से निकाली जाती है, ठीक है। तो पॉपी प्लांट देख लो, एक कैप्सुलर प्लांट होता है, ठीक है, कैप्सुलर फ्रूट होता है, सॉरी ये सॉलिटरी होता है, सॉलिटरी एक्सियल टर्मिनल अकेला निकलता है, ठीक है। फ्लावर्स देख लो, फ्लावर लगे हुए हैं ये, उसमें देखो ये फ्रूट्स लगे हुए हैं। तो इसका जो कच्चा फ्रूट होता है, तो पॉपी प्लांट का जो बोटेनिकल नेम है पेपेवर सोमनीफेरम, ठीक है, ये इसका बोटेनिकल नेम है। तो इसमें जो आप नॉर्मली देख रहे हो कि इसमें ये लेटेक्स निकल रहा है, इसको चीरा लगाते हैं, कट लगाते हैं, तो कट लगाने के बाद क्या होता है, यहाँ से लेटेक्स निकलता है। तो इसी लेटेक्स को कलेक्ट कर लिया जाता है, जिसका ये फॉर्मूला इधर वाला बना है, ठीक है, मॉर्फिन का केमिकल स्ट्रक्चर इधर वाला बन रखा है, ठीक है।
अब ये जो निकाला गया इसको मतलब प्लांट से एक्सट्रैक्ट करा जाएगा और डिफरेंट डिफरेंट जो फॉर्म्स होंगी उसको भी तैयार करा जाएगा। तो अभी इसकी हम लोग हेरोइन की भी बात करेंगे, ठीक है। कह रहे हैं ये सेडेटिव होता है और साथ साथ में पेन किलर होता है। सेडेटिव मतलब क्या होता है, ये मतलब बॉडी की मतलब जो मतलब एनर्जी जो होती है एक तरह से कह सकते हो क्या, सॉरी सॉरी एनर्जी नहीं, गलत बोल रहे हैं, ठीक है। सेडेटिव का मतलब होता है कि ये बॉडी की फंक्शनिंग को धीमा कर देता है, ठीक है, तो वो कहलाते हैं सेडेटिव। और पेन किलर है मतलब दर्द निवारक के तौर पे इस्तेमाल करा जाता है ड्यूरिंग सर्जरी, ठीक है, यूजफुल फॉर जब सर्जरी वर्जरी होती है तब ये मॉर्फिन का इस्तेमाल करते हैं, लेकिन लोगों को इसका मज़ा आ जाता है तो वो लोग सर्जरी के बाद भी कहते हैं भैया वही ला दो हमको मॉर्फिन, इस्तेमाल करना शुरू कर देंगे, तो फिर देखो फिर वही लत लग गई, नहीं लग गई। हेरोइन देख लो, हेरोइन को एक नाम देते हैं स्मैक, क्या नाम देते हैं स्मैक, या इसी को डाई एसिटिल मॉर्फिन भी कहा जाता है। क्या कहा जाता है, डाई एसिटिल मॉर्फिन। अब देखो डाई एसिटिल मॉर्फिन जो होगा, ठीक है, क्या करा जाता है, जब मॉर्फिन में डाई एसिटाइलेशन करा जाएगा तो उसी के बाद जो बन के तैयार होती है मॉर्फिन वही कहलाती है डाई एसिटिल मॉर्फिन, या उसी को नाम दे देते हैं हेरोइन। तो ये हेरोइन कोई वो नहीं है जो मतलब नॉर्मल मूवीज़ में आप देखते हो, ठीक है। तो ये वाइट, ठीक है, बिना खुशबू वाला कड़वा कड़वा क्रिस्टलाइन कंपाउंड होता है, पाउडरी पाउडरी सा, ये देख लो नीचे पड़ा हुआ है, ठीक है। अब कह रहे हैं it is obtain by the acetylation of morphine, जो अभी हमने पहले बता दिया कि एसिटाइलेशन करेंगे मॉर्फिन का तभी ये बनके तैयार हो जाएगा। अब ये स्नॉल्टिंग और इंजेक्शन दो तरह से, स्नॉल्टिंग समझते हो, ऐसे ऐसा लगाते हैं खींच लेते हैं, दिस इज कॉल्ड स्नॉल्टिंग। <laughs> तो स्नॉल्टिंग या इंजेक्शन दो तरीके होते हैं इसको लेने के, ठीक है। और ये क्या होता है, ये डिप्रेसेंट, देखो बॉडी की फंक्शनिंग को क्या करेगा, स्लो कर देगा, ठीक है। तो it is a depressant and slow down the body functioning, ठीक है। तो बॉडी फंक्शनिंग को स्लो कर देगा और आप एकदम झूमने लगोगे मज़े में, ठीक है। तो ये हमारा खत्म हो गया क्या, Ophiods. अगला आ जाओ cannabinoids, ठीक है। cannabinoids जो होता है मतलब गांजा सीधा बोल सकते हो, ठीक है। मतलब गांजे के पेड़ आपने देखे होंगे, गांजे की पत्तियां देखी होंगी, नहीं देखी तो देख लो। ये देखो ये पेड़ लगा, ये आपके घर गली कूचे में कहीं ना कहीं लगा मिल जाता है, ठीक है। ये कहीं किसी में गली भी देखना मिल जाएगा, लेकिन ये नहीं कि तोड़ के ला के धंधा शुरू कर दो इसका, ठीक है। तो इन सब चीज़ों में मत पड़िएगा, ठीक है। कारोबार आपको नहीं करना, आपको पढ़ाई करनी है, ठीक है। देखो अब cannabinoids जो होते हैं, ये cannabinoids रिसेप्टर जो हमारे ब्रेन में होते हैं, ये वहाँ पर जाकर इंटरेक्ट कर जाते हैं और हमें भैया मज़ा देते हैं। मज़ा खैर हमने तो नहीं लिया, ठीक है। देखो <laughs> लेने के दो तरीके हैं, इनहेलेशन या ओरल इंजेक्शन, ठीक है। इनहेलेशन मतलब आप लगा के ऐसे कर सकते हो या लगा के चबा भी सकते हो, तो दो तरीके होते हैं, गोला वोला बना के देखा होगा इसका देते होंगे, ठीक है। तो ये मतलब जनरली जो होता है इनहेलेशन या ओरल इंजेक्शन, दो तरह। देखो इधर देख लो भैया बना रहा तरीका देख लो कैसे बना रहा है, ठीक है, सीख लो, हमने कहा था अभी सिखाएंगे आगे चल कर, ठीक है, ठीक है, माइंड मत करना, ठीक है, बस मजाक चल रहा है इसको, यानी कि कोई घर के बाहर निकल के जाके बनाना शुरू कर दो, ठीक है। तो कह रहे हैं जो नेचुरल cannabinoids होते हैं ये इस पेड़ से निकलते हैं, इस पेड़ का नाम होता है कैनबिस सटाइवा, ठीक है। कैनबिस सटाइवा प्लांट लगा हुआ है, देख लो अपने घर के आसपास देखा होगा, किसी को हेम्प प्लांट भी कहा जाता है। कह रहे हैं जो नेचुरल cannabinoids होते हैं ये ऑब्टेन होते हैं इनफ्लोरेसेंस। इनफ्लोरेसेंस का मतलब क्या होता है, arrangement of flower on the axis of plant, this is called inflorescence, ठीक है। तो कैनबिस सटाइवा जो होता है उसी के इनफ्लोरेसेंस से निकलता है, उसी की पत्तियों से निकलता है, ठीक है। तो अभी हम लोग बात करेंगे वहाँ पर, ठीक है।
तो इसके जो टॉप के फ्लावर्स होते हैं, इसकी जो पत्तियां होती हैं, इसमें, इसमें रेजिन भी निकलता है, इसकी पत-, मतलब ये फ्रूट फ्रूट से पत्तियों से क्या होता है, रेजिन भी निकलता है। तो ये तीन चीज़ें, पत्तियां हैं, रेजिन है और साथ साथ में टॉप फ्लावर्स हैं, ठीक है। अभी आपने ओफियाइड्स में पढ़ा था कि ओफियाइड्स में लेटेक्स का इस्तेमाल करेंगे, यहाँ क्या इस्तेमाल करेंगे, यहाँ रेजिन का इस्तेमाल करेंगे। तो अलग अलग चीज़ें, तो अलग अलग चीज़ों पर थोड़ा सा ध्यान दीजिएगा, ठीक है। तो इससे निकलने वाले कुछ चीज़ें जैसे कि मरीजुआना है, हशीश है, चरस है, गांजा है, ठीक है। तो ये लगभग चार चीज़ें हैं, ठीक है। तो मरीजुआना, हशीश, चरस, गांजा, ठीक है, चरस वही भांग वांग कह देते हैं, ठीक है। तो ये सब चीज़ें हैं जो कि यहाँ से निकलेंगी और निकलेंगी सिर्फ तीन चीज़ों से। टॉप के फ्लावर्स होंगे, अब वो मेल फीमेल्स अलग अलग होंगे, लीव्स भी होंगी और साथ साथ में रेजिन होगा। तो इन्हीं सब चीज़ों का इस्तेमाल करा जाएगा और इस्तेमाल करके क्या बनाया जाएगा, ये चार चीज़ें बना ली जाएंगी, हशीश, चरस, गांजा, भांग, ठीक है। अगला देखो, ये मतलब अफेक्ट करता है हमारे कार्डियोवास्कुलर सिस्टम को, मतलब हमारे हार्ट को अफेक्ट करेगा, हार्ट बीट को अफेक्ट करेगा, ब्लड प्रेशर को अफेक्ट करेगा, ठीक है। और आ, ये जो मतलब आप देख रहे हो कि जो cannabinoids है नीचे उसका ये स्ट्रक्चर बन रखा है, ज़रा ध्यान रखिएगा, ठीक है। cannabinoids का स्ट्रक्चर पूछा गया सवाल है कि in which of the following the structure of cannabinoids, ठीक है, इनमें से कौन सा स्ट्रक्चर cannabinoids का है, ठीक है। ये स्ट्रक्चर दे दिया गया और पूछ लेगा कि कहाँ का स्ट्रक्चर है, ठीक है। तो cannabinoids का स्ट्रक्चर है, ठीक है। दो ही स्ट्रक्चर आपको मिलेंगे, Ophiods के मिलेंगे और cannabinoids के मिलेंगे, इसके अलावा किसी का स्ट्रक्चर आपको नहीं मिलेगा, ठीक है। तो ये स्पोर्ट्स पर्सन जो होते हैं उनमें देखने को मिलता है कि एनर्जी एनर्जी बढ़ाने में इस्तेमाल करता है कि एनर्जी बढ़ जाती है, ठीक है। तो इसीलिए इसको स्पोर्ट्स पर्सन भी इसके एडिक्ट हो जाते हैं, इस्तेमाल करना शुरू कर देते हैं, ठीक है। अगला देख लो, cocca alkaloids होता है, या उसी को कोकेन या उसी को कोक या उसी को क्रैक, इतने सारे नाम हैं, ठीक है, याद कर लेंगे। सब के सब काहे से, सब के सब सी से हैं, कोका, कोकेन, कोक, क्रैक, ठीक है। तो ये भी, ये देखो एक प्लांट होता है उसका नाम होता है इरिथ्रोजाइलिन कोका। क्या होता है? इरिथ्रोजाइलिन कोका। तो ये प्लांट वहाँ से इस्तेमाल करा जाता है, ठीक है। ये क्या करेगा, ये हमारा जो न्यूरोट्रांसमीटर होता है डोपामीन, तो ये उसके साथ इंटरफेयर कर जाता है, एनर्जी एनर्जी बढ़ा देता है ये भी, ठीक है। अब देखो कोकेन को लेने का तरीका मेनली स्नॉर्टिंग, ऐसा लगा के अभी सिखाया था ना, तो कोकेन जो होती है वो स्नॉर्टिंग से ही ली जाती है, ठीक है। ये हमारे सेंट्रल नर्वस सिस्टम को स्टिमुलेट करेगी और यूफोरिया कॉज करती है, और साथ साथ में हमारी एनर्जी को भी बढ़ा देती है, मतलब एकदम आंखें एकदम खुली रहती हैं, मतलब एनर्जी बढ़ जाएगी, आपको लगेगा कि इसको क्या हो गया सडनली। अभी तो एकदम देखे कबीर सिंह में देखा होगा, चढ़ा देते हैं उसके रख के जब जा रहा होता है पेशी के लिए, है ना, देखी होगी तो ध्यान होगा, ठीक है। एक्सेसिव डोसेज जो होता है उससे हेल्यूसिनेशन कॉज होता है। हेल्यूसिनेशन का मतलब होता है क्या, फॉल्स परसेप्शन। क्या होता है? फॉल्स परसेप्शन, ठीक है। बताते हैं अभी फॉल्स परसेप्शन क्या होता है, ठीक है। देखो फॉल्स परसेप्शन में क्या होता है, आपको जो लगेगा वही आपके सामने आपको लग रहा होगा हो रहा है, लेकिन अगर कोई दूसरा बंदा उसको नेग्लेक्ट करेगा तो उसके ऊपर कभी-कभी जूता भी चल जाता है। वो नशे में है और वो नशे में कह रहा है कि हमारे सामने बापू बैठे हैं, गांधी जी बैठे हैं, या उसके सामने नरेंद्र मोदी आके बैठ गए, भाषण देने लग गए, उनका तो काम ही है। तो जब उनके सामने वो आया तो उस बंदे को लग रहा रियलिटी में ये मेरे सामने है, आमने सामने बैठ के बात हो रही है, है ना। लेकिन सामने वाला जो दूसरा बंदा उसको खड़ा होकर देख रहा होगा, उसको लगेगा ये पागल है, सटिया गया है, इसको दिमाग ख़राब हो गया है। लेकिन ऐसा नहीं है, ये फॉल्स परसेप्शन इसीलिए कॉज करता है, ठीक है, मतलब इसीलिए नहीं कॉज करता है, ज़्यादा डोसेज हो जाएगा तो ये फॉल्स परसेप्शन ही कॉज करेगा। रियलिटी अगर आपको ना हो तो किसी ऐसे बंदे से पूछ लेना, तो वो अक्सर बताएगा कि हम अभी रात में उनसे मिले थे और अभी शाम में उनसे मिले थे, जो इसका नशा करता होगा, ठीक है। इसके अलावा और भी कुछ प्लांट है, जैसे कि एट्रोपा बेलाडोना नाम सुना होगा, ठीक है। उसके अलावा दतूरा इनॉक्सिया सुना होगा, देखो दतूरा का पेड़ लगा है, ये एट्रोपा बेलाडोना लगा है। तो ये सब दो पेड़ ऐसे हैं जिनको इस्तेमाल करा जाता है। ये भी हेलुसिनोजेनिक प्लांट होते हैं। हेलुसिनोजेनिक प्लांट का मतलब वो होंगे अगर इनको खा लिया जाए, इनके सब्सटेंस को ले लिया जाए, तो ये फॉल्स परसेप्शन कॉज करना शुरू कर देते हैं, ठीक है। तो ड्रग्स और भी जैसे कि बार्बिट्यूरेट है, ठीक है, उसके अलावा एम्फिस्टामीन्स हैं, उसके अलावा बेंजोडाइएज़ोफीन्स हैं, तो ये सब इस्तेमाल करी जाती हैं मेंटल इलनेस को ट्रीट करने के लिए या डिप्रेशन को ट्रीट करने के लिए, या इसके अलावा इंसोमिनिया को ट्रीट करने। इंसोमिनिया इंसोमिनिया क्या होता है, नींद नहीं आती है, ठीक है। तो ये सब चीज़ें हाँ हमें भी खानी पड़ गई नहीं कभी कभी ये सब दवाइयाँ, ठीक है। खैर अच्छे से रहो, हेल्दी रहो, तो इन सब चीज़ों का इस्तेमाल करना नहीं पड़ेगा, ठीक है। हेल्दी रहो, फ्रेश रहो, ठीक है। तो ये सब बहुत ज़रूरी है आपको हेल्दी रहना, ठीक है। पढ़ाई अगर करने वाले हैं तो हेल्दी होना बहुत ज़रूरी है, ठीक है। तो ये सब दवाइयाँ होती हैं जो इन सब मेंटल मेंटल इलनेस को ठीक करने के लिए इस्तेमाल करी जाती है। नीचे तीनों दवाइयों का नाम लिखा है, लेकिन कभी लेने मत पहुंच जाना क्योंकि वो आपको देगा ही नहीं। विदाउट डॉक्टर प्रिस्क्रिप्शन ये आपको दवाइयाँ कभी मिल ही नहीं सकती, ठीक है। देखो लेकिन अब हो क्या गया, डॉक्टर तो हमको प्रिस्क्राइब करता है कि भैया आप ठीक हो जाओगे, लेकिन हमें जब इन चीज़ों की लत लग जाती तो ये दवाइयाँ ही हम इस्तेमाल करने लगते हैं अपने नशे के लिए, चाहे वो मॉर्फिन हो, चाहे वो कोकेन हो, ठीक है, और चाहे वो मरीजवाना, हशीश, चरस, गांजा, भांग कुछ भी हो, एरिथ्रोज़ोलिन कोका हो, ठीक है, चाहे वो अल्कोहल हो, अल्कोहल का भी इस्तेमाल करना शुरू कर देते हैं, या इसके अलावा टोबैको वैको हो तो टोबैको अब्यूज़ भी होता है, देखा होगा टोबैको सिगरेट चबा रहे हैं, तो ये सब क्या है, ये सब बस तमाशा अपने आप को बीमारी की तरफ ले जाने का तरीका है, अपने आप को मेंटल मेंटली वीक करने का एक तरीका है, अपने आप को फिजिकली वीक करने का तरीका है, लेकिन लोगों को समझ में नहीं आता। टोबैको के पैकेट पे लिखा होता है टोबैको कॉज कैंसर, उसके बाद भी लोग उसको ख़रीद के खाते हैं। ये कहलाती है लोगों की बेवकूफ़ी। ज़रा सोचो कि आपके आसपास इर्द गिर्द कितने बेवकूफ़ लोग रह रहे हैं जिनको मालूम है कि इसके खाने से हमें नुकसान होगा, लेकिन तब भी उसी की वो आदत डाल लेते हैं, ठीक है, क्योंकि वो एडिक्ट एडिक्ट एडिक्टिव होती है, एडिक्शन कॉज करती है। इसमें जो सब्सटेंस पड़े हुए हैं तो ये सब क्या करते हैं, सब एडिक्शन ही तो कॉज करते हैं, ठीक है। लेकिन हमने क्या कर लिया इन सब चीज़ों को, मतलब जो जो चीज़ें हमारे काम की थी, जिनसे हमारा इलाज संभव था, जिनसे हमारा सर्जरी के दौरान हमारा दर्द कम किया जा सकता था, जिनसे हमारी मेंटल इलनेस को ट्रीट करा जा सकता था, हम उन्हीं के आदी हो गए, हम उन्हीं के लत डाल लिए हैं और ज़िंदगी भर उन्हीं का इस्तेमाल। जैसे कि आपने सुना होगा कोरेक्स के बारे में, तो मॉर्फिन जो है वो कोरेक्स, कोडीन जो है, कोडीन इसमें सब्सटेंस होता है वो भी वहीं से मिलेगा, ठीक है, मॉर्फिन से ही निकल आता है, ठीक है। तो कोरेक्स जो सिरप आता था खांसी का, उसमें पड़ी होती है कोडीन, और कोडीन हमारे कफिंग सेंटर को डिस्टिमुलेट करने का काम करती है, इसलिए खांसी वहाँ पर आना बंद हो जाती है। लेकिन उसको पीने के बाद हमारा ब्रेन जो होता है थोड़ा सा रिलैक्स हो जाता है, हमको नींद आना शुरू हो जाती है। तो जब लोगों ने इसको ट्राई करा, कहेंगे इतने तो मज़ा आता है, तो शराब की जगह हम इसकी इसका नशा करें, बेइज्जती भी नहीं होगी और हमारा काम भी हो जाएगा। ज़रा सोचो कि ड्रग्स था, उसका अब्यूज़ शुरू हो गया ना, तो बस हमें वही नहीं करना चाहिए। अगर आप अच्छे खासे हो, ठीक है, पढ़े लिखे हो, तो इन सब चीज़ों को मतलब अवॉइड करोगे तो फिज़िकल या फिजियोलॉजिकल फंक्शंस, फिजिकल या फिजियोलॉजिकल फंक्शंस, उसके इम्पेयरमेंट, ये सब देखने को मिलता है अगर आप ये सब चीज़ें इस्तेमाल करते हो, ठीक है। स्मोकिंग, स्मोकिंग तो चलन लोगों ने बना लिया, ठीक है, स्मोकिंग स्मोकिंग करते करते, ठीक है। टोबैको आज से लगभग 400 साल पहले से यूज़ हो रहा है, बहुत से लोगों को देखा कि इसे टोबैको वोबैको यूज़ करते हैं, ठीक है। स्मोक करके या चबा कर भी इसको इस्तेमाल करा जा सकता है। जब इसको खाते हैं तो क्या होता है, इसमें जो मौजूद होता है निकोटीन, nicotine alkaloids जो होता है, जब ये हमारे ब्लड में जाता है तो ब्लड में जाने के बाद जो हमारी एड्रिनल ग्लैंड होती है, क्या होती है, एड्रिनल ग्लैंड, एड्रिनल मेडुला खास करके, उसको जाके स्टिमुलेट करेगा। तो जब ये एड्रिनल मेडुला को जाकर स्टिमुलेट करेगा तो स्टिमुलेट होने के बाद जो हमारी एड्रिनल मेडुला होती है वो एक हार्मोन छोड़ेगी, उसका नाम होता है एड्रेनलिन। और जैसे ही एड्रेनलिन हमारे ब्लड में आएगा, हमारा ब्लड प्रेशर क्या हो जाता है, बढ़ जाता है, हार्ट बीट रेट क्या हो जाती है, बढ़ जाती है, और हमको बैठे बैठे मज़ा आता है। तो एड्रेनलिन तो आता है, साथ साथ में नॉर एड्रेनलिन भी आना शुरू हो जाता है, ठीक है। तो ये सब चीज़ें होती हैं। इट इज़ स्मोक च्विक्ड, मतलब चबा के भी या स्नफ स्नफ रख के भी मतलब खाई जा सकती है, ठीक है। इसमें कई सारे केमिकल सब्सटेंस होते हैं, जैसे कि मेनली उसमें निकोटीन होता है, इसलिए उसका नाम रखा है क्या, निकोशियाना टोबैकम, ठीक है, जो कि स्टिमुलेट कर देता है हमारी एड्रिनल ग्लैंड को। ये बात अभी हम बता चुके हैं, जिसकी वजह से एड्रेनलिन और साथ साथ में नॉर एड्रेनलिन आता है, इसकी वजह से ब्लड प्रेशर और हार्ट बीट रेट क्या हो जाता है, बढ़ जाता है। ये अभी हम आपको बता चुके हैं, क्योंकि आप जब डरते हो तो फाइट एंड फ्लाइट हार्मोन आपने सुना होगा, है ना। इमरजेंसी हार्मोन आपकी बॉडी में कौन सा होता है, एड्रेनलिन तो होता है, आपकी हार्ट बीट बढ़ जाती है, तो वो देखो ना भाग रहे ना दौड़ रहे ना डर रहे हैं, उसके बाद भी घर बैठे बढ़ा रहे हैं उसको, ठीक है। तो दिस इज़ मतलब रॉन्ग, ठीक है। अब देखो, अब देखो स्मोकिंग जो मेनली होती है, देखो आप ये देखो कि जब आप बच्चा पैदा होता है तो जब पैदा होता है उसके लंग्स होते हैं एकदम पिंक पिंक होते हैं, एकदम गुलाबी गुलाबी होते हैं। लेकिन जब वो इस पॉल्यूटिंग इन्वायरमेंट में रह रहा होगा तो धीरे धीरे उनका कलर डार्क होता है। लेकिन वो बंदे, वो बंदे जो कि लगातार सिगरेट मतलब पी रहे होंगे, स्मोकिंग कर रहे होंगे, उनके लंग्स का हाल देख रहे हो आप। ये देखो, ये एक हेल्दी लंग्स है इसमें देख रहा, और ये उस बंदे का लंग्स है जो स्मोक करता है, मतलब टार भरा पड़ा, एकदम काले पड़ गए हैं, ठीक है। काले पड़ने की वजह से साथ साथ में इनको सांस लेने में दिक्कत तक हो जाती है, क्योंकि इन्फाइसीमा हो जाता है इसमें, ठीक है, लंग्स फाइब्रोसिस भी होना शुरू हो जाती है, ठीक है। तो स्मोकिंग की वजह से लंग्स कैंसर मरीज देखने मिलते हैं। उसके अलावा जो यूरिनरी ब्लैडर होता है उसमें भी कैंसर देखने को मिल जाता है। देखो यूरिनरी ब्लैडर में हो सकता है, देखो थ्रोट में हो सकता है, देखो थ्रोट में देखो कैसे कैसे एकदम जबड़ एकदम निपट गए हैं उनके पूरे पूरे, ठीक है।
एम्फाइसीमा हो जाता है। एम्फाइसीमा में क्या होता है, एम्फाइसीमा में जो एल्वोलाई होती है लंग्स की, उसके अंदर क्या होता है, उसमें जो डिफ्यूजिव सरफेस होती है वो मोटी हो जाती है। तो मोटी हो जाने की वजह से क्या होता है, गैसेस एक्सचेंज नहीं हो पाता। जब गैसेस एक्सचेंज नहीं हो पाएगा तो क्या होगा, दिक्कत होगी कि नहीं होगी। ब्रोंकाइटिस भी हो सकता है, ठीक है, सी ए डी मतलब हो सकता है, कोरोनरी हार्ट मतलब सी एच डी भी मतलब कोरोनरी हार्ट डिजीज़ भी हो सकती है, या इसके अलावा गैस्ट्रिक अल्सर भी। तो इतने सारे कंडीशन है जो कि इससे होती हैं, ठीक है। और टोबैको चबाने से मेनली क्या होता है, ओरल कैंसर। देखो इनको, देखो ओरल कैंसर, लेकिन भाई चबा लें, देखो लिखा है टोबैको कॉज माउथ कैंसर, लेकिन उसके बाद भी खाते हैं लोग भर भर के, कैसे घिनौने लोग हैं। स्मोकिंग जो होती है लगातार, ये सी ओ मतलब कार्बन मोनोऑक्साइड का कंटेंट जो होगा वो हमारे ब्लड में क्या कर देगी, बढ़ा देगी। जब हमारी बॉडी में कार्बन मोनोऑक्साइड का कंसंट्रेशन बढ़ता है तो वो ऑक्सी हीमोग्लोबिन के कंसंट्रेशन को घटा देगा, जिसकी वजह से हमको थोड़ी देर में लगेगा जैसे कि सांस की दिक्कत होने लगी, मतलब ऑक्सीजन की कमी हो जाएगी उस समय तक जब तक आप स्मोकिंग कर रहे होगे, ठीक है। अब आ जाते हैं एडोलेसेंस, ठीक है, Drugs and Alcohol Abuse, अभी हम लोग इसकी बात कर चुके थे नॉर्मली, ठीक है। देखो एडोलेसेंस एक ऐसा पीरियड होता है जहाँ पर हम मैच्योर हो रहे होते हैं, मतलब हमारे अंदर एटीट्यूड आ रहा होता है, चीज़ों को लेकर विश्वास हमारे अंदर जाग रहा होता है, ठीक है। और हम मतलब अपनी सोसाइटी में एक ऐसे मतलब बंदे तैयार हो रहे होते हैं जो अपनी सोसाइटी में किसी भी चीज़ के लिए तैयार हो, मतलब त-, मतलब किसी भी चीज़ में पार्टिसिपेट करने के लिए तैयार होते हैं, ठीक है। मतलब जब हमारी वयस्क अवस्था आ रही होती है जहाँ पर हम मोस्ट ऑफ चीज़ें सीखना चाह रहे होते हैं, जहाँ पर हम अपने माँ बाप का साथ चाह रहे होते हैं, वो अवस्था मतलब, अ, 15 से 18 साल की उम्र जो होती है वही क्या कहलाती है, एडोलेसेंस, मतलब हमारी वयस्क अवस्था कहलाती है, ठीक है। कह रहे हैं it is a bridge linking childhood and adulthood. देखो ये जो अवस्था होती है मतलब 12 से 18 साल की उम्र जो होती है ये हमारे बचपने को और हमारे एडल्टहुड को जोड़ती है, समझ में नहीं आई। तो adolescence is just a linkage in between your childhood and your adulthood, ठीक है। सो ये इस टाइम माँ बाप को बच्चे के ऊपर थोड़ा ज़्यादा ध्यान रखना चाहिए, लेकिन ऐसा नहीं होता क्योंकि माँ बाप दोनों ही काम करने वाले हैं। माँ अगर अपने घर में बिजी हैं तो फादर अपने ऑफिस में बिजी हैं या अपने किसी बिजनेस में बिजी हैं। हो सकता है कि माँ बाप दोनों ही वर्किंग हो, दोनों ही काम, लेकिन बच्चा क्या, बच्चा अपना अकेले फिर रहा ना, उसको घर में दादा दादी क्योंकि रहते हैं अलग फैमिली में, जॉइंट फैमिली में रहते नहीं है, बच्चा अलग कमरे में बंद है या अपने दोस्तों के साथ फिर रहा है, या दिन भर उल्टी सीधी चीज़ें टीवी पे या अपने फ़ोन पे देख रहा है, है कि नहीं है। तो ये सब चीज़ें ही बच्चों को बर्बाद करती हैं, लेकिन कभी भी माँ बाप इन सब चीज़ों पे ध्यान नहीं देते। तो अगर उन सब चीज़ों पे ध्यान दिया जाए तो कभी ऐसी नौबत ही नहीं है। मतलब 12 से 18 साल की उम्र जो होती है ये एडोलेसेंस की उम्र होती है जहाँ पर हमारा फिजियोलॉजिकल और साथ साथ में हमारा मेंटल डेवलपमेंट हो रहा होता है, और अगर यही डेवलपमेंट गड़बड़ाता है तो हमारी पूरी की पूरी उम्र गड़बड़ा जाती है, ठीक है। तो कह रहे हैं, uh, this is very vulnerable phase of the mental and the physiological development. तो ये आप, आई होप आपको ये बात समझ में आई होगी, ठीक है, जो मैंने अभी यहाँ पर आपको बात समझाने की कोशिश करी है, ठीक है। अगला देखो इसके क्या रीज़न है, मतलब Drugs Alcohol के क्या रीज़न है, मतलब वयस्क अवस्था में एडोलेसेंस के दौरान ऐसा क्यों होता है, ठीक है।
क्योंकि हमारे अंदर एक आदत होती है, उसको बोलते हैं क्यूरियोसिटी। हर चीज़ में देखें इसमें क्या मज़ा है, उसमें क्या मज़ा है, ठीक है। एक्सपेरिमेंटेशन करने की चीज़ें, मतलब एक्सपेरिमेंटल करने की मतलब क्यूरियोसिटी, मतलब किसी भी चीज़ को इस्तेमाल करने की, किसी भी चीज़ को ट्राई करने की क्यूरियोसिटी हमारे अंदर बहुत है, मतलब बहुत ही एक्सपेरिमेंटल होते हैं, लो ये भी ट्राई कर लो, वो भी ट्राई कर लें, तो ये बच्चों के अंदर आदत होती है, ठीक है। एडवेंचर मतलब एडवेंचर मतलब इधर उधर टहलने घूमने की आदत होती है, एक्साइटमेंट बहुत ज़्यादा होता है, ठीक है। और साथ साथ में प्रॉब्लम्स को फेस करने से हम भागते भी बहुत हैं, ये हमारी बचपन की बहुत ही बुरी आदत होती है, ठीक है। और स्ट्रेस लेते हैं, मतलब जो हमारा एकेडमी के हमारे एग्जामिनेशंस होते हैं उनसे हम बहुत ज़्यादा परेशान भी होते हैं, क्योंकि हमें कभी कोई समझाता ही नहीं है कि बेटा एग्जामिनेशन आपको ये नहीं सिखा सकते कि आपको कितना आता है। एग्जामिनेशन बस आपको ये सिखा सकता है कि आपके अंदर दो से तीन घंटा बैठने की आदत है कि नहीं है, आपके अंदर दो से तीन घंटा सभ्य तरीके से बैठने की आदत है, आपके अंदर दो से तीन घंटा चुपचाप बिना चिल्लाए बैठने की आदत है। एग्जामिनेशन आपको ये सिखाता है, ना कि ये सिखाता है कि तुम्हें कितना आता है, ठीक है। सो ये बात ध्यान रखना कि एग्जामिनेशन एक ऐसी चीज़ है जो वाकई में हमको क्या कुछ मैनर सिखाती है, बाकी पढ़ते तो आप ज़िंदगी भर रहते हो, ठीक है। तो इन सब चीज़ों का भी बच्चों को अक्सर प्रेशर रहता है कि भैया हम पढ़ाई करें या हम कुछ और करें, क्योंकि हमसे ढंग से पढ़ाई भी नहीं हो पा रही है और हमारे ऊपर इतना ज़्यादा बर्डन है। अभी हमने बस पढ़ाई करना शुरू करी थी कि साला डेढ़ महीने के बाद एग्ज़ाम आ गया। अब बच्चा वो अपना कोर्स कंप्लीट करे या अपना प्रिपरेशन करे या उस एग्ज़ाम की तैयारी करे, तो ये भी प्रेशर बहुत ज़्यादा, तो एकेडमिक प्रेशर और एग्जामिनेशन प्रेशर भी बच्चों के ऊपर बहुत ज़्यादा रहता है। तो ये सब भी वजह हो जाती हैं ये Drugs and Alcohol Abuses की, ठीक है। इसके अलावा टेलीविज़न है, मूवीज़ हैं, न्यूज़पेपर, इंटरनेट, तो ये सब भी कभी-कभी आजकल तो देख लो ट्रेंड ही बना पड़ा, छोटे-छोटे हैं टिक टिकटॉकर बने घूम रहे हैं, बढ़िया रील बना बना के डाल रहे हैं, है ना। और साथ साथ में अनस्टेबल या अनसपोर्टिव फैमिली स्ट्रक्चर जो होता है, या पीयर प्रेशर, ज़बरदस्ती का घर की तरफ से दबाव, ये करो वो करो, तो ये सब चीज़ें भी जो होती है बच्चों को Drugs and Alcohol Abuses की तरफ ढकेलती हैं, ठीक है। तो ये सब चीज़ों पे अगर ध्यान रखा जाए, मतलब बारह से अट्ठारह साल की उम्र तक बच्चों पे अगर खासा ध्यान दिया जाए तो बच्चे इन सब चीज़ों की तरफ नहीं भागेंगे, ठीक है। और एडिक्शन भी होता है, डिपेंडेंस भी हो जाते हैं बच्चे की, पूरी तरह से लत आदत लग जाती है। कुछ लोगों को देखा होगा आपने अपने ही एरिया में कि वो कुछ नहीं मिला तो उन्होंने वो थिनर लिया और रुमाल पे रखा, सूंघ के मज़ा ले रहा है। कुछ को ये नहीं मिला तो कुछ जूते की पॉलिश सूंघे ले रहा है, कुछ पेट्रोल सूंघे ले रहा है, कुछ को नहीं मिला तो नई नई किताबें उसी का एकदम मज़ा ले रहे हैं। तो अलग अलग तरीके होते हैं, ठीक है। हर किताब तो हमने भी सूंघी है, ठीक है, अच्छी स्मेल आती है, <laughs> जस्ट जोकिंग, ठीक है। कह रहे हैं आप फिजियोलॉजिकल अटैचमेंट, ठीक है, मतलब फिजियोलॉजिकल अटैचमेंट मतलब एक यूफोरिया या टेम्परेरी फीलिंग होती है अच्छा फील करने की, ठीक है। जब वो ड्रग्स अल्कोहल ले रहा है तो उसके मतलब ब्रेन थोड़ा सा अनकॉन्शियस टाइप है, अरे भैया हमें तो मज़ा आ रहा है, उसको ये फील होता है कि हम तन्हाई में भी अच्छा महसूस कर रहे हैं। तो ज़रा ये सोचो कि वो घर वालों की तरफ क्यों जाएगा, इन सब चीज़ों से देखो उसकी बर्बादी थी, लेकिन उस बर्बादी को रोका भी जा सकता था अगर उस बच्चे पे ध्यान दिया जाता तो, ठीक है। तो ये सब चीज़ें जो बच्चे मतलब अपने दोस्त दोस्त यार बनाएंगे, उल्टे सीधे दोस्त यार बनाएंगे, उन्हीं के साथ टहलेंगे घूमेंगे, दुनिया भर के नशे करेंगे, तो उनको महसूस होता है कि उसका दोस्त यार ही सब कुछ है, उसका जो नशा है वही उसको सब कुछ दे रहा है, तो घर वाले उसको क्या दे रहे हैं, ठीक है। तो क्योंकि घर वालों ने पहले ही बच्चों से थोड़ी सी दूरी बना ली, अपने कामों में लगे रहे, अपने इधर अपने उधर लगे रहे, तो इस वजह से जब वो बच्चों पर ध्यान नहीं देते तो बच्चे क्या गलत आदतों की तरफ अपने आप भागने लगते हैं, ठीक है। कह रहे with repeated use of the drug the tolerance level of the receptors increases, thus the receptor respond only to the higher dose leading the greater intake of the addiction, ठीक है। जब हम बार बार कोई ड्रग्स ले रहे होते हैं, ठीक है, तो टॉलरेंस लेवल जो होता है रिसेप्टर्स का वो बढ़ जाता, मतलब रिसेप्टर्स की अब मांग बढ़ जाती है कि भैया आप थोड़ा गहरा नशा करो तभी हमको मज़ा आने वाला है, इस हल्के फुल्के नशे में अब हमको मज़ा नहीं आता, ठीक है। तो वो आपको भी मज़ा दे रहा होगा, ठीक है। डिपेंडेंसी हो जाती है हमारी बॉडी की कि हम पूरी तरह से एकदम डिपेंड हो जाते हैं उन सब चीज़ों को, ठीक है। The tendency of the body to, uh, to manifest a characteristic of unpleasant withdrawal syndrome if regular dose of the drugs, alcohol या abrupt, abruptly discontinuous. अगर हम लगातार इस्तेमाल कर रहे हैं इन सब चीज़ों को और बीच में छोड़ दें, ठीक है, तो ये विड्रॉल सिंड्रोम्स हमारे अंदर हो जाता है, मतलब हम डिस्कम्फर्ट फील करते, अच्छा नहीं फील करते, मतलब रेगुलर डोज अगर हमको ना मिले तो हम उल्टा सीधा बर्ताव करने लगते। कहते हैं कि उनको लत लग गई, उनको तलब हो रही इन सब चीज़ों की, अगर उसको उस टाइम पे वो चीज़ ना मिले तो वो किसी का मर्डर भी कर सकता है। ज़रा सोचो कि ये कितनी बुरी लत है, है कि नहीं है। कह रहे this, uh, relax, uh, this result is, uh, in anxiety, ठीक है, शेकीनेस, नौसिया एंड स्वेटिंग, तो ये सब इसके मतलब रिजल्ट हो सकते हैं कि अगर मतलब डिपेंडेंसी अगर बहुत ज़्यादा होगी उसे नहीं मिल रहा है तो ये सब सिम्टम वो शो करेगा, ठीक है। नौसिया, स्वेटिंग, एंग्जाइटी और शेकनेस, हाथ पाँव से कांपने लगेंगे, नौसिया वौसिया मतलब वॉमिटिंग वॉमिटिंग लगेगी, स्वेटिंग आएगी, एंग्जाइटी मतलब उलझन खाएगा सबसे वो, ठीक है। तो dependence lead to the social adjustment problem. देखो डिपेंडेंसी से मतलब देखो इसके साथ क्या होता है, सोशल एडजस्टमेंट प्रॉब्लम, मतलब जब किसी चीज़ के ऊपर वो निर्भर कर गया तो अब वो आपस में लोगों के साथ रिश्ता बनाना पसंद नहीं करेगा। वो क्या करेगा, वो कहेगा हमको नहीं रहना, हमको तो वही चाहिए, बस हमारा काम उसी से चल सकता है। तो ये सोशल जो एडजस्टमेंट प्रॉब्लम होती है वो इसी डिपेंडेंसी की वजह से आना शुरू हो जाती है, ठीक है। अब ज़रा इनके इफेक्ट देखो, ठीक है, ये रिकलेस बिहेवियर है, ठीक है, वैंडलिज्म है, वायलेंस है, मतलब लड़ाई झगड़ा, ऊंची आवाज़ में बात करना, ठीक है, अभद्र व्यवहार करना, ठीक है, वायलेंस हो जाना बात बात पे, तो ये इसके इफेक्ट होते हैं जब उन सब चीज़ों को नहीं मतलब, ठीक है। कभी कभी कोमा में भी चला जाए, अगर बहुत ज़्यादा डोज ले लिया तो कोमा में चले गए, ठीक है, रिस्पायरेटरी फेलियर हो गया तो भैया डेथ हो गई, हार्ट फेलियर हो गया या सेरेब्रल हिमरेज हो गया तो डेथ भी हो जाती, तो ये सब भी वजह होती है, ठीक है। अगर ड्रग्स मिक्स कर दी जाए अल्कोहल से तो भैया डेथ भी इंसान की, मतलब दवाइयाँ जो होती हैं अल्कोहल के साथ मिक्स करके खा गए, उनको लगा नशा और चढ़ेगा, निपट गए भैया, ठीक है। तो ये सब दिमाग ख़राब करने वाली चीज़ें थी जो उसने बचपन से आदत डाली थी, ठीक है। नर्वस सिस्टम को डैमेज कर सकता है या लीवर को डैमेज, अगर लगातार आप अल्कोहल यूज़ कर रहे होगे तो लीवर सिरोसिस भी हो सकती है, लीवर भी डैमेज हो सकता है, ठीक है।
मेंटल और सोशल डिस्ट्रेस बढ़ेगा, ठीक है, फैमिली में, फ्रेंड्स के बीच में भी, ठीक है। तो ये सब चीज़ें सोशल प्रॉब्लम जैसे कि stealing and spreading of infectious disease जैसे कि AIDS, हेपेटाइटिस बी है, ठीक है, चीज़ों को चुराना, मतलब अब नहीं मिलेगा उसको पैसा चीज़ों को ख़रीदने का, तो क्या करेगा, चोरी डकैती करेगा, चोरी डकैती करेगा लगातार। हमने कहा था कि अगर वो एडिक्टेड होगा तो इंट्रावेनस चीज़ें भी इस्तेमाल कर रहा होगा और साथ साथ में उसके उल्टे सीधे दोस्त यार भी होंगे, तो ये AIDS और हेपेटाइटिस बी जैसी बीमारियाँ जो कि जानलेवा हैं, लाइलाज, इनका कोई इलाज नहीं, ये सब बीमारियाँ भी वो फैलाएगा, ठीक है। इसके अलावा use of drugs and alcohols by pregnant women affect the foetus, जाहिर सी बात है, ठीक है। तो फीटल अल्कोहल सिंड्रोम, बच्चे जो पैदा होंगे तो वो भी थोड़े से नशेड़ी टाइप पैदा होंगे, ठीक है। ये बात ध्यान रखनी पड़ती है कि जब कभी कोई प्रेग्नेंट वुमेन होती है उन सब चीज़ों, इन सब नशीले पदार्थों से कहा जाता है कि दूर रहिए, इसका एडवर्स इफेक्ट आपके फीटस पे पड़ने वाला है। हो सकता है कि वो बच्चा इसके बिना सर्वाइव भी ना कर पाए, कभी कभी कुछ ऐसा भी हो सकता है, ठीक है। और इसके अलावा ये भी हो सकता है कि जब आप बहुत ज़्यादा इन सब का इस्तेमाल करते हो तो सेक्सुअल ड्राइव जो होती है वो ख़त्म हो जाती है, मतलब आपको अपने पार्टनर के साथ इन सब चीज़ों का मतलब शौक ही नहीं रहता। ये एक तरह का लाइफ का हिस्सा है ये, ठीक है। अगर आप बात करोगे romantic life is just a part of our daily life, ठीक है। तो अगर आप उन सब चीज़ों में मगन हो गए तो उन सब चीज़ों पे क्या ध्यान दोगे, तो क्या आपका रिश्ता मेंटेन रहेगा क्या? क्योंकि रिश्ता बनने के लिए ये भी एक चीज़ ज़रूरी है। नेक्रोस्पर्मिया हो सकता है, ठीक है, स्पर्म काउंट आउट भी कम हो सकता है, ठीक है। मिस यूज ड्रग्स का करते हैं एथलीट्स, तो इन सब चीज़ों में देखने को मिलता है कि मतलब नेक्रोटिक, एनाल्जेसिक, दर्द निवारक सब चीज़ें हैं, एनाबॉलिक स्टेरॉइड्स हैं, डायूरेटिक्स हैं, कुछ हार्मोन्स हैं, मसल्स को स्टेरॉइड देखा, स्टेरॉइड्स इस्तेमाल करते हैं मसल्स को बढ़ाने के लिए, मसल्स बल्कि हो जाएं, एग्रेसिवनेस बढ़ जाए, तो ये सब चीज़ें इस्तेमाल करने से वो सोचते हैं कि ऐसा कुछ उनके साथ हो जाएगा, लेकिन कहीं ना कहीं वो अपनी बॉडी को ही एडवर्सली इफेक्ट कर रहे होते हैं, ठीक है। अब इन सब चीज़ों की वजह से ही हम क्या कहते हैं ना अपनी पढ़ाई, मतलब अगर हमको इन सब चीज़ों की आदत पड़ गई, डिस्ट्रेस में रह रहे हैं, एंग्जाइटी फील कर रहे हैं और ये सब चीज़ों की आदत पड़ी है, तो हम अपने स्कूल पे, अपने एकेडमिक लाइफ पे, अपने एकेडमिक परफॉर्मेंस पे भी ध्यान नहीं देते। हमारी जो पर्सनल हाइजीन्स होती हैं, साफ़ सुथरा रहना, उन सब चीज़ों पे भी ध्यान नहीं रहता, ठीक है। बस निकलना, विड्रॉल, आइसोलेशन, हमेशा अपने आप को अलग रखना, इन सब चीज़ों की आदत पड़ जाती है। डिप्रेशन शिकार हो जाता है, ठीक है, फटीग, थकान फील होगी, एग्रेसिवनेस होगी, ठीक है, रेबेलियस बिहेवियर, मतलब बहुत ही हल्का सा कुछ हुआ बस उठा के मार दिया, सर फोड़ दिया, तो ये सब बिहेवियर भी देखने को मिलता है, ठीक है। इसके अलावा ठीक है, अब वार्निंग साइंस देखो दे रखे हैं Drugs and Alcohol Abuses के एडोलेसेंस पीरियड में कि स्लीपिंग मतलब change in sleeping and eating habits, मतलब खाने के अंदर सोने के अंदर में फ़र्क देखने को मिलता है, ठीक है। वेट में घटाव बढ़ाओ या एपेटाइट मतलब एटसेट्रा, इन सब में फ्लक्चुएशन देखने को मिलेगा, ठीक है। हॉबीज़ हॉबीज़ में इंटरेस्ट वो नहीं लेगा, ठीक है। इसके अलावा deteriorating relationship between the family and the friend, तो ये तोड़ फोड़ रिलेशनशिप, मतलब रिलेशनशिप उनका अच्छा मेंटेन नहीं रहता, बिकॉज उनका नेचर ही कुछ ऐसा हो गया कि वो एग्रेसिवनेस से भरे, वायलेंस से भर चुके हैं, तो इनके साथ कोई रिलेशन ज़्यादा लंबे समय तक नहीं टिकता। कोशिश करी जा रही होती कि भैया उनका रिलेशन अगर हम बना के रखें, अगर घर वाले भी अच्छा बिहेव करें तब भी उसको लगेगा कहीं ना कहीं वो ऐसा फील ही करने लगता है, क्योंकि उसके दिमाग में ये सब चीज़, लेकिन इन सब चीज़ों से बचाने के भी तरीके हैं, ठीक है। साइड इफेक्ट देख लो, जो स्टेरॉइड्स स्टेरॉइड इस्तेमाल करे जाते हैं, जो लोग बहुत ज़्यादा एकदम बनना चाह रहे होते हैं, एकदम तगड़े हट्टे कट्टे बन जाएँ हल्क जैसे, ठीक है, तो उनके लिए वो लोग स्टेरॉइड्स का इस्तेमाल करेंगे, ठीक है, एक्स्ट्रा एनर्जी के लिए इस्तेमाल करते हैं, तो उसके लिए देखो उसके कुछ इफेक्ट भी जैसे कि एक्नीज एक्नीज, ठीक है, देखो एक्नीज एक्नीज होता है, ठीक है। इसके अलावा एग्रेसिवनेस बढ़ जाती है, देखो ये एग्रेसिवनेस बढ़ जाती है, बात बात पे मूड बदलना, डिप्रेशन, तो मूड स्विंग डिप्रेशन देखने को मिल जाता है, ठीक है। टेस्टिकल का साइज़ क्या होता है वो भी छोटे, देखो ये देखो पहले इतने बड़े से बढ़िया बढ़िया टेस्टिस थे, ठीक है, बढ़िया बढ़िया, देखो इतने चुन्ने चुन्ने से होगा टेस्टिस, किसी काम के रह जाएंगे क्या ये स्पर्म। अब अगर टेस्टिस का साइज छोटा हो गया तो स्पर्म प्रोडक्शन क्या हो जाएगा, स्पर्म प्रोडक्शन भी कम हो जाएगा। लगातार स्टेरॉइड यूज़ कर रहे होगे तो किडनी इन, इन उसको फिल्ट्रेट नहीं कर पाएगी, लीवर भी सही से उसे स्टोर नहीं कर पाएगा क्योंकि बॉडी से वो एलिमिनेट ही नहीं हो रहे हैं, तो किडनी और लीवर के डिसफंक्शन की दिक्कत भी आ सकती है, ठीक है। दिक्कत ये भी हो सकती है कि गायनिकोमेस्टिया आपको हो जाए, मतलब ब्रेस्ट एनलार्जमेंट, देख रहे हो भैया ये साहब के ब्रेस्ट एनलार्जमेंट हो सकता है, ठीक है। और वक्त से पहले आप टकला मतलब गंजा, प्रीमेच्योर बाल्डनेस भी आपके हो सकती है, ठीक है। इसके अलावा प्रोस्टेट ग्लैंड जो हो सकती है वो भी बढ़ सकती है, तो प्रोस्टेट ग्लैंड बढ़ जाना भी काफ़ी दिक्कत वाली बात हो जाती है, ठीक है। अब देखो वो तो हमने बात करी थी मेल में, ये तो बात हमारी हो गई मेल में। अब देख लो ज़रा फीमेल में क्या क्या, अगर फीमेल्स, ऐसा नहीं कि फीमेल्स भी इस्तेमाल करती हैं, तो कुछ फीमेल्स भी स्टेरॉइड्स का इस्तेमाल करती हैं। जब फीमेल्स स्टेरॉइड्स का इस्तेमाल करेंगे तो उनमें भी कुछ इफेक्ट देखने को मिल जाएंगे, ठीक है। मस्कुलाइजेशन होगा, मतलब मसल्स बढ़ जाएंगी, मतलब मेलनेस उनके अंदर आने लगेगी, एग्रेसिवनेस वहाँ भी होंगे, मूड स्विंग डिप्रेशन वहाँ भी होंगे, चेहरे पे मतलब बाल आ जाएंगे, दाढ़ी वाड़ी उनकी मतलब थोड़ी थोड़ी दिखने लगेगी, मेंस्ट्रुअल साइकिल भी क्या हो जाएगा, अब नॉर्मल हो जाएगा, ठीक है। डीपनिंग ऑफ वॉइस मतलब हम्म, तगड़ी आवाज़ निकलना शुरू हो जाएगी, ठीक है। और साथ साथ में जैसे कि मेल में टेस्टिकल छोटे हो गए थे, वैसे इनमें इनलार्जमेंट हो जाएगा क्लिटोरिस का, ठीक है। तो ये देखो भैया क्लिटोरिस नॉर्मली इस तरह से थी, लेकिन अभी देखो जब इन्होंने स्टेरॉइड्स का इस्तेमाल करना शुरू करा तो देखो किस तरह से क्लिटोरिस क्या हो गया, इनलार्ज हो गया। तो ये सब कंडीशंस भी देखने को मिल सकती हैं, ठीक है। अब देखो इन एडोलेसेंस एंड फीमेल में तो कंडीशंस हम अभी आपको बता चुके थे कि मतलब कभी-कभी सीवियर फेशियल या बॉडी एक्नीज आ जाती हैं, ठीक है, या premature closure of the growth centre, मतलब जो ग्रोथ सेंटर्स होते हैं आपके वो बने, मतलब हाइट, आपकी हाइट जो होती है वो क्या रह जाती है, वो छोटी रह जाती है, मतलब स्टंटेड हो जाते हैं, मतलब लॉन्ग बोन जो होती है वो लंबी नहीं हो पाती। लॉन्ग बोन को जब बढ़ते हैं जब तो आपकी हाइट बढ़ती है, तो आप स्टंटेड रह जाओगे, तो ग्रोथ सेंटर क्योंकि क्लोज हो चुकी है, ग्रोथ हार्मोन सही से नहीं आ रहा है, ठीक है। अब इसके प्रिवेंशन और कंट्रोल ज़रा बात कर लें जल्दी जल्दी से। प्रिवेंशन एंड कंट्रोल्स क्या होते हैं, ठीक है। बच्चों पे ज़बरदस्ती का प्रेशर नहीं डालना चाहिए पहली बात तो, ठीक है। बच्चों को एजुकेशन एंड काउंसलिंग बच्चों की करती रहना चाहिए कि बच्चा तुम्हें क्या दिक्कत है, क्या परेशानी, स्कूल में क्या चल रहा है, तो इन सब तरह की काउंसलिंग बच्चों के साथ करते रहना कि तुम्हें क्या दिक्कत आती है इन सब चीज़ों में, ठीक है।
ठीक है। Help from the parents and peers, मतलब जो भी उनके साथी बराती हैं, उनके पेरेंट्स हों, उनसे उन मदद उनको मिलती रहे लगातार। उनके, उनकी काउंसलिंग अगर करते हैं तो थोड़ा सा अगर वो एग्रेसिवनेस हो उनके अंदर अगर है, एग्रेसिव हो जाते हैं तो उनको बहुत ही मतलब पोलाइटली ट्रीट करा जाए, ठीक है। तो ये सब चीज़ें भी होती हैं जो उनको मतलब हेल्प करती हैं, ठीक है। लेकिन looking for a danger signs, मतलब दिखाना चाहिए कि तुम्हें इससे ये नुकसान हो सकता है, वो हो सकता है, तो चीज़ें बतानी चाहिए कि देखो तुम्हें इससे ये मतलब नुकसान हो सकता है, तुम अगर इस तरह से इन सब चीज़ों का लगातार इस्तेमाल करोगे तो तुम्हें ये भी दिक्कत हो सकती है। ये ख़ास बातें बच-, बच्चों को बचपन में भी बताई जाती हैं कि अगर ये सब चीज़ें तुम करोगे तो हो सकता है कि तुम्हारा फ्यूचर डार्क हो, ठीक है। और ज़रूरत पड़े तो भैया प्रोफेशनल या मेडिकल हेल्प भी रिक्वायरमेंट होती है, ठीक है। उसके अलावा या फिजियोलॉजिस्ट, सॉरी साइकोलॉजिस्ट या किसी साइकाट्रिस्ट से भी मतलब दिखाया जा सकता है, ठीक है। डी एडिक्शन या साथ साथ में रिहेबिलिटेशन प्रोग्राम भी चलते हैं जहाँ पर इन सब चीज़ों के नशा वशा मुक्त करवाया जाए, ठीक है, नशा छुड़वाया जाए, ये सब चीज़ें भी होती हैं, ठीक है। तो उम्मीद है आपको यहाँ तक तो खैर सटासट समझ में, क्योंकि इसमें ज़्यादा समझा नहीं था, समझाना तो बस खाली वहाँ पर था जहाँ पर स्ट्रक्चर्स और वो सब था, ठीक है। इसमें तो खैर आप थोड़े से बड़े हो और अपने रिलेटिव्स के साथ, अपने माँ बाप के साथ, अपने सिबलिंग्स के साथ, अपने फ्रेंड्स के साथ बिहेवियर अच्छा रखो। कभी भी दिक्कत आए तो हमेशा अपने सवालों को अपने अंदर बसा के मत रखो, उन सवाल को एक्सपोज करो, सवाल के जवाब आपको मिलेंगे। क्योंकि सवाल अंदर होते हैं तो खलबली बहुत ज़्यादा होती है और खलबली होती तो उल्टे सीधे जवाब आप ढूंढने निकल जाते हो, ठीक है। तो इन सब चीज़ों को अवॉइड करना चाहिए, ठीक है। और हमेशा अपनों बड़ों से इज़्ज़त से मतलब पेश आना चाहिए, बहुत ही मतलब उनके साथ बहुत ही रिस्पेक्टिव मैनर हमारा होना चाहिए, ठीक है। रिस्पेक्टिव वे में हमें उनसे बात करनी चाहिए। और जो ऊट पटांग चीज़ें होती हैं जिनसे माँ बाप, हर माँ बाप अपने बच्चों को बचाना चाहते हैं, इनसे कोसों दूर रहना चाहिए, क्योंकि ये हमारे फ्यूचर को हमेशा के लिए डार्क कर सकती हैं। इनमें जाना तो आसान है लेकिन यहाँ से निकलना आसान नहीं होता। सो बच्चा लोग, thank you for watching this video. अगर आपको video अच्छा लगा हो तो प्लीज़ सब्सक्राइब करना मत भूलना, लाइक भी ठोक देना उसमें रख के, और साथ साथ में शेयर भी कर देना, ठीक है। सो आपसे मिलेंगे अपने नेक्स्ट लेक्चर में, जिसके हम लोग यहाँ पर क्वेश्चंस का डिस्कशन करेंगे। So see you in next lecture, till then tata bye bye, okay.